नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपके अपने YouTube channel SUNBIK Classes में। हम लोग बिहार एसएससी इंटर स्तरीय संयुक्त परीक्षा के लिए प्लेटफॉर्म बुक में वॉल्यूम थ्री का प्रैक्टिस सेट देख रहे हैं। आज प्रैक्टिस सेट नंबर तीन देखेंगे, जिसमें दिया हुआ डेढ़ सौ प्रश्नों को फुल डिटेल सॉल्यूशन करेंगे। तो आप इसे पूरा जरूर देखें, काफी फायदा करेगा एग्जाम में। तो आइए शुरू करते हैं पहले प्रश्न से। पहला प्रश्न है कि पंद्रह परसेंट वार्षिक ब्याज दर पर एक धनराशि को दो वर्ष के लिए चक्रवृद्धि ब्याज उनसठ सौ अंठावन है, जिसमें ब्याज दर जो ब्याज है हर आठ माह पर चक्रवृद्धि किया जाता है। यदि ब्याज वार्षिक आधार पर चक्रवृद्धि ब्याज किया जाए तो वह धनराशि उतने ही समय में उसी ब्याज दर पर कितनी हो जाएगी। यहाँ पर क्या करा, आठ माह में चक्रवृद्धि किया जा रहा है, तो आठ माह को हम लिख सकते हैं कितना, आठ बटा बारह यानी दो बटा थ्री वर्ष कर सकते हैं। चूंकि ब्याज आठ माह ही संयोजित होता है तो समय हमारे पास जो हो गया वो कितना हो जाएगा, दो गुना तीन बटा दो बराबर कितना हो गया, तीन वर्ष हो गया। और दर कितना हो जाएगा, दर बराबर हो जाएगा पंद्रह गुना तीन बटा दो यानी ये हो जाएगा दस परसेंट हो जाएगा। अब तीन वर्ष के लिए जो सी आई परसेंटेज होगा वो कितना होगा, तीन गुना दस प्लस तीन गुना दस गुना दस बटा सौ और प्लस कितना होगा, दस गुना दस गुना दस अब बटा क्या होगा, ये दस हजार होगा। तो कितना आ जा रहा है, तीस प्लस तीन प्लस जीरो दशमलव एक बराबर तैंतीस दशमलव वन परसेंट हो जाता है। और अगर ब्याज वार्षिक संयोजित हो तो सी आई परसेंटेज कितना हो जाएगा, तो सी आई परसेंटेज जो हो जाएगा वो पंद्रह परसेंट पे हो निकालेंगे तो पंद्रह प्लस पंद्रह और प्लस हो जाएगा पंद्रह गुना पंद्रह बटा सौ यानी ये हो जाएगा बत्तीस दशमलव दो पाँच परसेंट। अब प्रश्न में जो कह रहा है कि ये हमारा तैंतीस दशमलव एक परसेंट आया, तैंतीस दशमलव एक परसेंट बराबर कितना है, तो ये हमारे पास बराबर है उनसठ सौ अंठानवे है। तो एक सौ बत्तीस दशमलव दो पाँच परसेंट कितना हो जाएगा, एक सौ बत्तीस दशमलव दो पाँच परसेंट, क्योंकि बत्तीस दशमलव दो परसेंट जो आया वो तो ब्याज आया, एक सौ बत्तीस दशमलव दो पाँच परसेंट जो हो जाएगा वो कितना हो जाएगा, पाँच नौ पाँच आठ बटा तैंतीस दशमलव एक गुना एक सौ बत्तीस दशमलव दो पाँच। जब इसे सोल्व कर दीजिएगा तो हमारे पास जो आ जाएगा वो कितना आ जाएगा, तेईस हजार आठ सौ पाँच। जो धन राशि आएगा तेईस हजार, तेईस हजार हो जाएगा आठ सौ पाँच आ जाएगा, कितना, तेईस हजार आठ सौ पाँच। सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी। अगले प्रश्न पे चलते हैं कि दो संख्याएं पाँच अनुपात आठ के अनुपात में है, यदि पहली संख्या में से पंद्रह घटाया जाता है और दूसरी संख्या में अठारह जोड़ दिया जाता है तो अनुपात एक अनुपात तीन हो जाता है। दोनों संख्याओं के बीच कितना अंतर है। मान लिया कि पहली संख्या कितना है फाइव एक्स और दूसरी संख्या कितना आठ एक्स। अब कह रहा है कि फाइव एक्स में पंद्रह घटा दिया जाता है और आठ एक्स में कितना करता है अठारह जोड़ दिया जाता है, तो हमारा जो अनुपात हो जाता है एक अनुपात तीन हो जाता है। जब इसे हल कीजिएगा तो ये हो जाएगा पंद्रह एक्स माइनस पैंतालीस बराबर हो जाएगा आठ एक्स प्लस अठारह। जब एक्स के मान यहाँ से कितना आ जाएगा, नौ आ जाएगा, यहाँ से एक्स का मान जो है वो नौ आ जाएगा। अब दोनों संख्या के बीच का अंतर कितना है, तो आठ एक्स माइनस पाँच एक्स बराबर थ्री एक्स, तो संख्या हो जाएगा थ्री, एक्स के जगह पर नौ आया तो नौ तिया सत्ताईस, यही हमारा जो है आंसर हो जाएगा, ऑप्शन ए जो है वो सही हो जाएगा। चलिए अगले प्रश्न पे चलते हैं कि अंठावन किलो किलोमीटर पर घंटे की चाल से चल रही एक रेलगाड़ी एक्स विपरीत दिशा में 50 किलोमीटर घंटे की चाल से चल रही एक अन्य रेलगाड़ी बाई की पूरी तरह पार करने में 16 सेकंड का समय ले लेती है। रेलगाड़ी बाई की लंबाई रेलगाड़ी एक्स की लंबाई से दुगनी है। रेलगाड़ी बाई एक पुल को चौवन सेकंड में पार कर जाती है। पुल की लंबाई हमें ज्ञात करना होगा। तो सबसे पहले इसे क्या करना होगा, सापेक्ष चाल निकालिए। क्या कीजिए, सापेक्ष चाल। तो सापेक्ष चाल कितना हो जाएगा, एक अंठावन है और एक पचास है, दोनों अपोजिट में है तो जुड़ जाएगा, 108 किलोमीटर पर आवर हो जाएगा। और 108 को अगर हम मीटर में बदल दें तो पाँच बाई अठारह से गुना करेंगे तो हो जाएगा 30 मीटर पर सेकेंड हो जाएगा। अब दोनों रेलगाड़ी की लंबाई कितना है, तो 30 मीटर पर सेकेंड सापेक्ष चाल है और 16 सेकेंड में पार करता है, तो ये कितना हो जाएगा, 30 गुना सोलह अगर हम कर देंगे तो 480 मीटर जो हो जाएगा दोनों की लंबाई होगा। क्या होगा, दोनों की लंबाई निकल के आ जाएगा। अब माना कि पहली रेलगाड़ी की लंबाई एक्स है, पहली की लंबाई कितनी है तो एक्स है, ये मान लिए हैं, तो दूसरी का कितना हो जाएगा, क्योंकि दुगना है तो ये टू एक्स है। अब कह रहा है एक्स अब प्लस टू एक्स बराबर कितना है, तो 480 मीटर, क्योंकि 16 सेकंड में एक दूसरे के पार करता है, तो कितना हो गया, एक चार सौ अस्सी हो गया। तो एक्स बराबर यहाँ से कितना आ गया, 160 हो गया। यानी एक ट्रेन की जो लंबाई है 160 है और दूसरी ट्रेन की जो लंबाई है, अगर मान लिया कि बाई रेलगाड़ी बाई की लंबाई जो हो जाएगा दो गुना एक सौ साठ बराबर कितना हो जाएगा, ये हो जाएगा 320 मीटर। अब रेलगाड़ी बाई की चाल कितना निकल जाएगा, आइए यहाँ से निकालते हैं। रेलगाड़ी जो बाई की चाल होगा, बाई की चाल वो कितनी हो जाएगी, तो 50 पहले था बट्टा पाँच बटा अठारह से गुना करेंगे तो मीटर पर सेकंड में आ जाएगा, ये मीटर पर सेकंड आ जाएगा, यानी 125 बटा नौ मीटर पर सेकंड। अब रेलगाड़ी बाई की लंबाई प्लस पुल की लंबाई जो है वो है चौवन सेकंड में तय करती है। कितना है, देखिए ये चौवन सेकंड दिया हुआ है प्रश्न में, चौवन सेकंड में तय करती है, यानी चौवन गुना एक सौ पच्चीस बटा नौ अगर कर देंगे तो हमारे पास आ जाएगा कितना है, तो ये किए हैं जो ये आ गया कितना, रेलगाड़ी बाई की लंबाई प्लस पुल की लंबाई दोनों मिला के आ गया। तो रेलगाड़ी की लंबाई तो 320 मीटर है प्लस पुल की लंबाई, पुल की लंबाई बराबर हमारे पास आया चौवन गुना एक सौ उनतीस बटा नौ। जब इसे सोल्व कीजिएगा तो ये 750 मीटर आएगा। तो यहाँ से पुल की लंबाई निकल जाएगा, पुल की लंबाई, तो पुल की लंबाई कितना आएगा, 750 माइनस तीन सौ बीस बराबर हो जाएगा 430 मीटर। कितना हो जाएगा, 430 मीटर। तो आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी हो जाएगा। नेक्स्ट है, आइए नेक्स्ट प्रश्न पे चलते हैं।
एक निश्चित धनराशि समान वार्षिक साधारण ब्याज दर पर चार वर्षों के बाद सत्तावन सौ छियानवे और सात वर्षों के बाद उनहत्तर सौ तिरानवे हो जाती है। बहत्तर सौ की धनराशि के लिए उसी ब्याज दर पर अढ़ाई वर्षों का साधारण ब्याज कितना होगा? तो तीन वर्षों का जो ब्याज हो जाएगा वो कितना हो जाएगा? तो सात माइनस जो है वो चार घटा देंगे तो हो जाएगा, तो ये कितना हो जाएगा छः नौ नौ तीन माइनस पाँच सात नौ छः घटा देंगे तो तीन वर्षों का ब्याज आएगा ग्यारह सौ संतानवे आ जाएगा। और चार वर्षों का ब्याज कितना आ जाएगा? चार वर्षों का ब्याज की अगर हम बात करें तो चार बटा तीन गुना ग्यारह सौ संतानवे करेंगे तो ये हो जाएगा पंद्रह सौ छियानवे। क्या हो जाएगा? पंद्रह सौ छियानवे। तो मूलधन बराबर हमारे पास क्या हो जाएगा? मूलधन बराबर हो जाएगा सत्तावन सौ छियानवे माइनस पंद्रह सौ छियानवे बराबर कितना हो गया? बयालीस सौ रुपया। कितना हो गया? बयालीस सौ रुपया। तो दर बराबर जो हो जाएगा वो ब्याज पंद्रह सौ छियानवे गुना सौ बटा मूलधन कितना है तो बयालीस सौ गुना कितने वर्षों के लिए, तो समय चार, तो ये हो जाएगा नौ दशमलव पाँच परसेंट। तो नया ब्याज बराबर क्या होगा? नया ब्याज बराबर जो हमारे पास हो जाएगा वो कितना हो जाएगा? तो हो जाएगा पी जो है बहत्तर सौ गुना आर नौ दशमलव पाँच टी जो है पाँच वर्षों के लिए बटा सौ। जब इसे सोल्व कीजिएगा सौ गुना ये दो हो जाएगा, क्योंकि पाँच बटा दो अथी में है, अढ़ाई वर्षों का है तो पाँच बटा दो वर्षों। जब इसे सोल्व कीजिएगा तो ये आ जाएगा कितना? सत्रह सौ दस आएगा। कितना? सत्रह सौ दस। यही हमारा आंसर हो जाएगा, ऑप्शन डी हो जाएगा। अगला प्रश्न है जो मान ज्ञात करना है, तो आइए मान निकालते हैं। इसको हम लिख सकते हैं कितना? सात सौ छब्बीस माइनस बहत्तर बटा कितना हो जाएगा? नौ सौ का जीरो दशमलव नौ बटा एक दशमलव जीरो नौ माइनस तीन बटा चार भागा हो जाएगा दो बटा तीन। इसे और सिंपल लिखेंगे तो छः सौ चौवन बटा नौ सौ का नब्बे बटा एक सौ नौ माइनस तीन बटा चार गुना हो जाएगा तीन बटा दो, ऊपर नीचे चला गया गुना में आ गया। अब इसे और सोल्व करेंगे तो ये हो जाएगा छः बटा दस माइनस नौ बटा आठ, यानी हो जाएगा हमारे पास कितना, तो हो जाएगा माइनस इक्कीस बटा चालीस। आंसर जो हो जाएगा ऑप्शन सी हो जाएगा। चलिए अगले प्रश्न पे चलते हैं कि ग्राम और लघु उद्योग समिति को खाली स्थान के रूप में जाना जाता है, और इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी कर्वे समिति। ग्राम और लघु उद्योग समिति को कर्वे समिति के रूप में जाना जाता है। उन्नीस सौ पचपन में ग्राम और लघु उद्योग समिति का गठन हुआ था। इसका नाम दत्तात्रेय गोपाल कर्वे के नाम पर रखा गया था, जो एक भारतीय अर्थशास्त्री और प्रोफेसर थे, जिन्होंने भारत में अर्थशास्त्र, सार्वजनिक प्रशासन और सहकारी आंदोलन के क्षेत्र में योगदान दिया था। कर्वे समिति की स्थापना छोटे व्यवसायों और ग्रामीण विकास के विस्तार और विकास के लिए की गई थी। अगला है, उस्ताद अकबर अली खान को निम्नलिखित में से किस संगीत वाद्य यंत्र में उनके योगदान के लिए याद किया जाता है? और इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी सरोद के लिए याद किया जाता है। इनका संबंध भारतीय संगीत की हिंदुस्तानी परंपरा से थी।
महात्मा गांधी राष्ट्रीय ग्रामीण रोजगार गारंटी अधिनियम के तहत प्रत्येक वित्तीय वर्ष में कितने न्यूनतम दिनों की गारंटी शुदा मजदूरी रोजगार ऐसे प्रत्येक परिवार को प्रदान किया जाना चाहिए जाता है जिसके वयस्क सदस्य अकुशल मजदूरी का काम करने के लिए स्वेच्छा से काम करते हैं। और इसका जो सही आंसर हो जाएगा वो कौन सा हो जाएगा? तो हो जाएगा सी, सौ दिनों की न्यूनतम सौ दिनों की गारंटी शुदा मजदूरी रोजगार है ऐसे प्रत्येक परिवार को प्रदान किया जाना होता है जिसके वयस्क सदस्य अकुशल मजदूरी का काम करने के लिए स्वेच्छा से काम करते हैं। राष्ट्रीय ग्रामीण रोजगार गारंटी अधिनियम के रूप में इसकी शुरुआत जो हुई थी कब हुई थी? तो दो फरवरी दो हज़ार छह ईस्वी को आंध्र प्रदेश के अनंतपुर जिले के बंदनापल्ली गांव में तत्कालिक प्रधानमंत्री डॉक्टर मनमोहन सिंह ने किया था। और दो अक्टूबर दो हज़ार नौ को, दो अक्टूबर दो हज़ार नौ को इसका नाम बदलकर महात्मा गांधी राष्ट्रीय ग्रामीण रोजगार गारंटी अधिनियम यानी मनरेगा कर दिया गया था। अकुशल श्रम के लिए सौ दिनों के रोजगार सूखा प्रभावित क्षेत्र और जनजातीय क्षेत्रों में डेढ़ सौ दिनों का रोजगार की गारंटी प्रदान करता है। इस कानून में यह प्रावधान है कि लाभार्थी को कम से कम तैंतीस परसेंट महिलाएं होनी चाहिए। अगला है साल, बबूल और बांस जो शुष्क उष्णकटिबंधीय वन के प्रकार है में वार्षिक वर्षा की मात्रा कितनी है? और इसका आंसर हो जाएगा डी, इक्यावन सेंटीमीटर से लेकर डेढ़ सौ सेंटीमीटर तक है। यहाँ वार्षिक चक्र के भीतर पाँच से छः शुष्क महीनों के साथ कम वार्षिक वर्षा होती है। अगला है निम्नलिखित में कौन सी भारतीय रिजर्व बैंक द्वारा उपयोग की जाने वाली साख नियंत्रण की गुणात्मक माप है? और इसका सही जवाब हो जाएगा ऑप्शन बी, केवल दो, नैतिक दबाव जो है है। नैतिक दबाव भारतीय रिजर्व बैंक द्वारा उपयोग की जाने वाली साख नियंत्रण की गुणात्मक माप है। आरबीआई के साख नियंत्रण के दो विधि है, गुणात्मक और परिणात्मक। अगले प्रश्न पे चलते हैं कि राज्य के नीति निर्देशक सिद्धांतों के किस अनुच्छेद के तहत मातृत्व अवकाश पर एक कामकाजी महिला को नियोक्ता से सभी मातृत्व लाभ प्राप्त करना चाहिए? और इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन डी, अनुच्छेद बयालीस। राज्य के नीति निर्देशक सिद्धांतों के अनुच्छेद बयालीस के तहत मातृत्व अवकाश पर एक कामकाजी महिला को नियोक्ता से सभी मातृत्व लाभ प्राप्त करना चाहिए। भारतीय संविधान के भाग चार अनुच्छेद छत्तीस से इक्यावन के तहत राज्य के नीति निर्देशक तत्वों को प्रावधान किया गया है। नेक्स्ट है निम्नलिखित में कौन सी अरुणाचल प्रदेश की आदि जनजाति द्वारा की जाने वाली एक नृत्य शैली है? और इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन डी, तापू। तापू जो है अरुणाचल प्रदेश की आदि जनजाति द्वारा की जाने वाली एक नृत्य शैली है। यह अस्तित्व के लिए मनुष्य के संघर्षपूर्ण जीवन के मिथक पर आधारित आदिवासियों का युद्ध नृत्य है। यह नृत्य गांव के बुराइयों को बाहर निकालने के लिए किया जाता है। अन्य लोक नृत्य अगर अरुणाचल प्रदेश के बारे में जानते हैं तो वो है पोनुंग, दामिंडा, बाचो, बार्डो, छम, खापटी, बुइया, रिखमपाड़, लॉयन एंड पीक डांस।
नेक्स्ट है, एक्स और वाई एक रेस्तरां में प्रबंधक के रूप में काम कर रहे हैं, लेकिन उन्हें समान काम के लिए असमान वेतन मिलता है। राज्य के नीति निर्देशक सिद्धांतों का कौन सा अनुच्छेद समान काम के लिए समान वेतन का प्रावधान करता है? और इसका जो सही आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा डी, अनुच्छेद उनचालीस। अनुच्छेद उनचालीस में राज्य द्वारा अनुसरणीय कुछ नीति निर्देशक तत्व है, जैसे पुरुष और स्त्री को समान रूप से आजीविका प्राप्त हो, भौतिक संसाधनों का वितरण न्याय संगत उपलब्ध हो, आर्थिक विकेंद्रीकरण हो, पुरुष और स्त्री को समान कार्य के लिए समान वेतन प्राप्त हो, बालकों हेतु कल्याण परक कार्य आदि हो। अगला है, भारत का पहला और दुनिया का दूसरा हंड्रेड परसेंट मेथनॉल संचालित प्रोटोटाइप ट्रक का अनावरण खाली स्थान में किया गया था और इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी, बेंगलुरु में किया गया था। नीति आयोग ने बीएमटीसी बसों और अशोक लीलैंड ट्रकों में संचालित methanol Indian Oil Corporation Limited, Ashok Leyland और भारतीय विज्ञान संस्थान की संयुक्त पहल है। अगला है, एझावा जाति में आने वाले समाज सुधारक नारायण गुरु, जिन्होंने जाति विरोधी आंदोलन का प्रचार प्रसार किया, का जन्म भारत के निम्नलिखित में किस राज्य में हुआ था? और इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी, केरल राज्य में हुआ था। नारायण गुरु एक जाति एक धर्म एक ईश्वर, ओरु जाति ओरु माथम ओरु दैवम मनुष्यानु का प्रसिद्ध नारा दिए थे। उन्होंने वर्ष उन्नीस अठारह सौ अट्ठासी में अरुविपुरम में भगवान शिव को समर्पित एक मंदिर बनाया, जो उस समय के जाति आधारित प्रतिबंधों के खिलाफ था। अगला है मधुमक्खी हनी बी में नर है और इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए हेप्लॉइड। क्या है? हेप्लॉइड। मधुमक्खी में नर हेप्लॉइड होते हैं, मधुमक्खी में मादा द्विगुणित और नर जो है अगुणित होते हैं। नर में केवल सोलह गुणसूत्र होते हैं। नर मधुमक्खियां ड्रोन के मामले में विकास अनिषेचित अंडों से होता है। ये अंडे हैं गुणसूत्र अधिक अगुणित कोशिकाओं के उत्पादन करने के लिए समसूत्री रूप में विभाजन करते हैं। मधुमक्खी के नृत्य द्वारा गति के बारे में सर्वप्रथम वॉन फ्रिश ने बताया था। मधुमक्खी एक प्रकार नृत्य द्वारा संपर्क स्थापित करते हैं, इस नृत्य को बैगल नृत्य कहते हैं। नेक्स्ट है सुमेलित कीजिए। एक तरफ सूची एक है, एक तरफ सूची दो है। दो अंगों पर चलना होमो इरेक्टस, क्या है? होमो इरेक्टस। होमो सेपियंस आधुनिक मनुष्य हुए। जावा मानव की बात अगर करते हैं तो बानर जैसा, और ड्रायोपिथेकस की बात करते हैं तो ह्यूगो डिव्रीज, क्या है? Hugo de Vries. Answer जो हमारे पास हो जाएगा वो हो जाएगा सी। कितने ग्राम पोटेशियम क्लोराइड अढ़ाई सौ ग्राम संतृप्त विलयन में पाए जाते हैं? यदि पोटेशियम क्लोराइड केसीएल की विलेयता 25 डिग्री सेंटीग्रेड पर 35.8 हो। विलेयता बराबर होता है विलेय का द्रव्यमान बटा विलायक का द्रव्यमान गुना 100। माना कि विलेय केसीएल का द्रव्यमान जो है वो एक्स है, तो विलायक का द्रव्यमान कितना हो जाएगा? अढ़ाई सौ माइनस एक्स हो जाएगा।
तो विलेयता जो है वो दिया हुआ पैंतीस दशमलव आठ है, बट बराबर हो जाएगा एक्स बटा अढ़ाई सौ माइनस एक्स गुना सौ हो जाएगा। क्यों? क्योंकि विलेय की द्रव्यमान एक्स माने हैं, अब विलायक का द्रव्यमान अढ़ाई सौ माइनस एक्स हो जाएगा। जब यहाँ से हल कीजिएगा तो एक्स का जो मान आ जाएगा वो सिक्सटी फाइव दशमलव नाइन ग्राम आ जाएगा। क्या हो जाएगा? सिक्सटी फाइव दशमलव नाइन ग्राम आ जाएगा। आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए। फार्मूला भी यहाँ लिख देते हैं। विलेयता बराबर जो हमारे पास फार्मूला होता है वो होता है विलेय का द्रव्यमान, विलेय का द्रव्यमान बटा क्या होता है विलायक, विलायक का द्रव्यमान, द्रव्यमान गुना सौ होता है, गुना सौ होता है। ये हमारा फार्मूला हो गया। नेक्स्ट है कौन सबसे तीव्र गति से ऑक्सीजन का अवशोषण करता है, और इसका सही आंसर हो जाएगा ए, पायरोग्लोल का क्षारीय विलयन। सबसे तीव्र गति से पायरोग्लोल का क्षारीय विलयन ऑक्सीजन का अवशोषण करता है। पायरोग्लोल एक कार्बनिक यौगिक है जिसका सूत्र जो होता है वो क्या होता है C six H three O H के होल ट्वाइस। यह एक पानी में घुलनशील सफ़ेद ठोस है। इसका उपयोग फोटोग्राफिक फिल्म डेवलपर और अन्य रसायनों की तैयारी में किया जाता है। चलिए अगले प्रश्न पे चलते हैं। एक धातु का ब्लॉक जिसका आयतन 500 सेंटीमीटर क्यूब एवं घनत्व 2 ग्राम पर सेंटीमीटर क्यूब है, एक कमानीदार तुला द्वारा लटकाया गया है जिसकी एक चौथाई आयतन जल में डूबा हुआ है। कमानीदार तुला पर पठन न्यूटन में कितना होगा? तो इसका जो फार्मूला होता है ब्लॉक का आभासी भार बराबर होता है ब्लॉक का भार माइनस उत्प्लावन बल बराबर ये हो जाएगा V D G minus V by four into D W into G हो जाएगा। इसे और सिंपल हुआ तो V G into D minus D W बटा फोर हो जाएगा। अब यहाँ पर मान रखेंगे तो ये हो जाएगा पाँच सौ गुना दस के पावर माइनस छः गुना दस, दो गुना दस के पावर माइनस थ्री माइनस एक गुना दस के पावर थ्री बटा फोर हो जाएगा। जब इसे सोल्व कीजिएगा तो ये आएगा आठ दशमलव सात पाँच जीरो न्यूटन। आंसर हो जाएगा कौन सा, तो वो हो जाएगा डी। चार अक्षर समूह दिए गए हैं जिनमें से तीन किसी निश्चित तरीके से समान है और एक भिन्न है। विषम अक्षर समूह का चयन करें। यहाँ पर देखिए ओ से पी गया है माइनस एक है, पी से एन गया है माइनस दो है, एन से के गया है माइनस थ्री है, ये भी एल से के गया है माइनस वन है, के से आई गया है माइनस दो है, आई से एफ गया है माइनस थ्री है, जी से एफ गया है माइनस वन है, एफ से डी गया है माइनस वन है और डी से ए गया है माइनस थ्री। यानी सब सीरीज जो है माइनस वन, माइनस टू और माइनस थ्री का है। लेकिन यहाँ पर देखते हैं डी में ऑप्शन कि जेड से बाई तो माइनस वन गया है, बाई से डब्ल्यू जो है माइनस टू गया है, लेकिन डब्ल्यू से जो एस गया है माइनस फोर हो गया है। यहाँ जो है वो सीरीज बदल गया है। आंसर हो जाएगा ऑप्शन डी।
छह मित्र अर्थात अनीस, विजय, मदन, दामिनी, पिंकी और इमरान उत्तर की ओर मुख करके एक बेंच पर बैठे हैं। विजय अनीस के ठीक दाएं बैठा है, अनीस और इमरान कोने में बैठे हैं, दामिनी मदन और पिंकी के बीच में बैठती है, इमरान की बाईं ओर से चौथे स्थान पर कौन बैठता है? अगर प्रश्नानुसार व्यवस्थित करेंगे तो यहाँ पर जो बैठेगा वो अनीस बैठेगा, उसके बाद विजय बैठेगा, मदन या पिंकी जो है वो दोनों में से कोई यहाँ पर बैठे हैं, उसके बाद क्या होगा, दामिनी होगा, और उसके बाद जो है मदन या पिंकी में से यहाँ किसी को बैठा सकते हैं, और उसके बाद इमरान होगा। इस तरह के आप देख सकते हैं। हमारे पास जो आंसर हो जाएगा कि इमरान के बाईं ओर से चौथे स्थान पर जो है वो विजय बैठा हुआ है। कौन बैठा हुआ है? चौथे स्थान पर विजय। एक स्थान, दो स्थान, तीन स्थान, ये चौथे स्थान है, तो हो जाएगा विजय। आंसर जो हो जाएगा डी। जेम्स ने डेविड से कहा, फुटबॉल से खेलने वाला वह लड़का, फुटबॉल से खेलने वाला जो है वो लड़का मेरे पिता, अगर मान लिया कि ये जेम्स है, जेम्स के ये हो जाएंगे पिता की ये पत्नी हो जाएंगे, पत्नी की पुत्री, क्या हो जाएगा, पुत्री के दो भाई, पुत्री के दो भाइयों में से छोटा है, दो भाइयों में से ये छोटा है, तो ये भी जेम्स का भाई ही होगा, क्योंकि पिता के पत्नी के पुत्री इसकी बहन हो गया, उसकी बहन के दो भाई है, एक जेम्स है और एक जो है वो लड़का है जो कि फुटबॉल खेलता है, तो छोटा भाई, तो संबंध कौन सा है, भाई का हो जाएगा। निम्नलिखित में कौन सी संख्या दी गई श्रृंखला में प्रश्न चिन्ह को प्रतिस्थापित करेगी? यहाँ देखिए तेईस से चौबीस गया प्लस एक, चौबीस से अड़तालीस गया गुना दो कर दिया है, अड़तालीस से प्लस एक किया गया है, इससे गुना दो कर दिया गया है, इससे प्लस एक किया है, अब इससे गुना दो कर देंगे तो ये हो जाएगा एक सौ अंठानवे। आंसर जो हो जाएगा वो हो जाएगा डी। नेक्स्ट प्रश्न है कि निम्नलिखित प्रश्नों में अक्षर समूह के चार युग्म दिए गए जिनमें से तीन कुछ तरीके से समान है जबकि एक भिन्न है। दिए गए विकल्पों में से विषम युग्म को चुने। तो पहले ए ऑप्शन में देखते हैं एल डी आर टी, ये हो जा रहा है जी I W O. यहाँ पर देख रहे हैं कि एक दूसरे का जो है वो क्या है, अपोजिट है। एल का अपोजिट ओ है, डी का अपोजिट जो है वो डब्ल्यू है, आर का अपोजिट आई है और टी के अपोजिट जे है। लेकिन यहाँ पर देखते हैं जे के अपोजिट जो है वो क्या जे नहीं है, सेम लिख दिया गया है। क्यू के अपोजिट क्यू ही लिख दिया गया है, जो कि ये विपरीत नहीं हो रहा। आंसर जो हमारे पास हो जाएगा वो कौन सा हो जाएगा, बी जो है वो विषम है। निम्नलिखित संख्या श्रृंखला में विषम संख्या का चयन करें। 824 माइनस जो अगर हम कर देंगे 320 तो आ जाएगा 504। अब 320 में 504 में से अब माइनस एक सौ साठ कटें, इसे आधा करके तो ये आना चाहिए 344, और 344 में जो हम आधा करेंगे माइनस अस्सी करेंगे तो ये कितना हो जाएगा दो सौ चौंसठ हो जाएगा, जो कि ये बिल्कुल सही है। दो सौ चौंसठ में से हम माइनस चालीस करेंगे तो दो सौ चौबीस और दो सौ चौबीस में से माइनस बीस करेंगे तो दो सौ चार, यानी जो हमारा सीरीज है वो माइनस तीन सौ बीस किया जा रहा है, उसके बाद माइनस एक सौ साठ किया जा रहा है, माइनस अस्सी किया जा रहा है, आधा आधा करके किया जा रहा है, माइनस चालीस किया जा रहा है और माइनस बीस किया जा रहा है। लेकिन अगर हम एक सौ साठ करते हैं माइनस तो तीन सौ अड़तालीस दे रहा है, लेकिन जबकि नहीं तीन सौ चौवालीस आता है, तो आंसर जो हमारे पास हो जाएगा ए तीन सौ अड़तालीस जो है वो विषम संख्या है। एक परीक्षा में राजीव की रैंक जो है ऊपर से बारहवीं है, ऊपर से जो क्या है वो बारहवीं है और नीचे से जो है वो तेईसवीं है, यानी ग्यारह इधर बाईस इधर और एक खुद इधर, एक बाईस ग्यारह तैंतीस एक चौंतीस स्टूडेंट है। परीक्षा देने वाले विद्यार्थियों की संख्या कितना है, चौंतीस है, सी है। नेक्स्ट बात है निम्नलिखित आकृति श्रृंखला को जारी रखना हो तो कौन सी आकृति प्रश्न चिन्ह के स्थान पर आएगी, तो इसका सही आंसर जो हो जाएगा वो हो जाएगा सी। अगर उनतीस की बात करते हैं तो इसका जो आंसर हो जाएगा दी गई आकृति का सही दर्पण प्रतिबिंब कौन सा होगा, इसका भी जो आंसर होगा वो हो जाएगा सी, और इससे पहले का भी आंसर जो था वो सी ही था। अगला प्रश्न है कथन एवं निष्कर्ष का। कह रहा है कि सभी जो फोन है, अगर ये फोन है तो सभी जो फोन है वो क्या है, तो वो जो है सभी फोन फूल है, क्या है, फूल है। उसके बाद कुछ कह रहा है कुछ फूल जो है वो क्या है, थैला है, कुछ फूल जो है वो थैला है और सभी थैला जो है वो क्या है, भारी है, सभी थैला जो है वो भारी है। अब हमारे पास ये बन गया है तो निष्कर्ष कुछ फोन फूल है बिल्कुल सही, सभी फूल थैले हैं गलत है। आंसर हो जाएगा ए, केवल निष्कर्ष एक कथनों के अनुसार है। एक रेलगाड़ी 200 मीटर लंबे प्लेटफॉर्म को 40 सेकंड में और एक आदमी को 20 सेकंड में पार करती है। रेलगाड़ी की लंबाई ज्ञात करें। माना कि रेलगाड़ी की लंबाई जो है वो x मीटर है, तो x प्लस दो सौ बटा चालीस बराबर रेलगाड़ी की चाल हो जाएगा। क्या हो जाएगा, रेलगाड़ी की चाल, और x बटा बीस बराबर हो जाएगा ये रेलगाड़ी की चाल। ये दो हमारे पास इक्वेशन आ गया, इक्वेशन वन और ये इक्वेशन दो आ गया। अगर दोनों के तुलना करेंगे तो x प्लस दो सौ बटा चालीस बराबर x बटा बीस, x का मान आ जाएगा दो सौ मीटर। यही हमारा आंसर हो जाएगा, ऑप्शन सी हो जाएगा। अगला प्रश्न है, यदि a बराबर एक सौ सतहत्तर, b बराबर एक सौ अठहत्तर, c बराबर एक सौ उनासी है तो two A cube plus two B cube plus three C cube minus six A B C का मान क्या होगा। तो सबसे पहले इसे और सिंपल कर लेते हैं, तो ये दो कॉमन ले लेते हैं, A cube plus B cube plus C cube minus three A B C हो जाएगा। यहाँ पर मान रख देते दो गुना एक बटा दो गुना A plus B plus C हो जाएगा।
into A minus B के whole square plus B minus C के whole square plus C minus A के होल स्क्वायर। अब आइए मान रख देते हैं, ये हो जाएगा कितना, तो एक सौ सतहत्तर प्लस एक सौ अठहत्तर प्लस एक सौ उनासी, एक सौ उनासी इंटू हो जाएगा कितना, एक सौ सतहत्तर माइनस एक सौ अठहत्तर के होल स्क्वायर प्लस एक सौ अठहत्तर माइनस एक सौ उनहत्तर के होल स्क्वायर प्लस एक सौ उनहत्तर माइनस एक सौ सतहत्तर के होल स्क्वायर, यानी हमारे पास जो हो जाएगा पाँच सौ चौंतीस गुना एक प्लस एक प्लस चार, यानी होगा पाँच सौ चौंतीस गुना छः बराबर बत्तीस सौ चार। हमारे पास आंसर आ जाएगा ऑप्शन ए। पांच क्रमागत विषम संख्याओं का औसत इक्कीस है, सबसे छोटी संख्या ज्ञात करें। तो पांच क्रमागत विषम संख्या का औसत इक्कीस है, तो संख्या जो हमारे पास हो जाएगा सत्रह, उन्नीस, इक्कीस, तेईस और कितना हो जाएगा पच्चीस हो जाएगा। तो सबसे छोटी संख्या कौन हो जाएगा, तो हो जाएगा ऑप्शन डी सत्रह। ए, बी और सी ने एक बैंक योजना में चार अनुपात सात अनुपात आठ के अनुपात में निवेश किया और उनके निवेश का समय पाँच अनुपात चार अनुपात दो के अनुपात में उनके लाभ का अनुपात क्या हो जाएगा। तो सीधे सीधे इसे गुना कर दीजिए, चार गुना पाँच अनुपात सात गुना चार अनुपात आठ गुना दो बराबर हो जाएगा पाँच अनुपात सात अनुपात चार का लाभ हो जाएगा। आंसर जो हो जाएगा ऑप्शन ए हो जाएगा। एक व्यक्ति ने एक वस्तु को पंद्रह परसेंट के लाभ पर बेचा, यदि उसने इसे चार सौ बाईस रुपये अधिक में बेचा होता तो उसे सत्रह परसेंट का लाभ होता। वस्तु का लागत मूल्य ज्ञात कीजिए। सत्रह परसेंट माइनस पंद्रह परसेंट कितना हो जाएगा चार सौ बाईस, तो दो परसेंट बराबर कितना हो गया चार सौ बाईस, तो हंड्रेड परसेंट बराबर हो जाएगा कितना चार सौ बाईस बटा दो गुना सौ बस बराबर इक्कीस हज़ार एक सौ हो जाएगा, इक्कीस हज़ार एक सौ। ऑप्शन जो हो जाएगा बी सही हो जाएगा। पैगंबर मोहम्मद के कथनों या दैनिक शिक्षाओं को उनकी मृत्यु के बाद उनके अनुयायियों द्वारा संकलित किया गया और उसे खाली स्थान कहा गया। आंसर हो जाएगा ऑप्शन डी हदीस कहा गया। क्या कहेगा हदीस। मुस्लिम कानून का चार आधार है, कौन कौन है? एक तो कुरान है, दूसरा हदीस है, तीसरा इज्मा है और चौथा जो है वो क्या है शरीयत है। तो ये चार जो है उसके आधार है। पैगंबर मोहम्मद साहब ने कुरान की शिक्षाओं का उपदेश दिया। चौबीस सितंबर छह सौ बाईस ईस्वी को पैगंबर के मक्का से मदीना की यात्रा इस्लाम जगत में मुस्लिम संबंध हिजरी संबंध के नाम से जाना जाता है। पैगंबर मोहम्मद साहब को छह सौ दस ईस्वी में मक्का के पास हीरा नामक गुफा में ज्ञान की प्राप्ति हुई थी। अगला है भारत के उत्तरी मैदानों का वह भाग जिसमें प्राचीन जलोढ़ मौजूद है क्या कहलाता है? सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन डी बागर कहलाता है। जलोढ़ मिट्टी दो भागों में बांटा जाता है, खादर और बागर। क्या कहता है? खादर और बागर।
उत्तरी मैदान का सबसे विशालतम भाग पुरानी जलोढ़ मृदा से बना है, जो नदियों के बाद वाले मैदान के ऊपर स्थित है तथा वेदिका जैसी आकृति प्रदर्शित करता है। इस भाग को बांगर के नाम से जाना जाता है। और उत्तर भारत के शिवालिक के गिरिपद प्रदेश में सिंधु नदी से तीस्ता नदी तक के क्षेत्र को भाबर कहा जाता है। तो आंसर हो जाएगा यहाँ पर कौन सा? डी, बांगर। रॉलेट एक्ट पारित किए जाने के समय ब्रिटिश भारत का वायसराय कौन थी? और इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए, लॉर्ड चेम्सफोर्ड। कौन था? तो लॉर्ड चेम्सफोर्ड था। रॉलेट एक्ट मार्च 1919 की लागू सेडिशन कमेटी की सिफारिश पे आधारित था। अगला है, तमिलनाडु की आधिकारिक और सबसे प्रमुख भाषा तमिल का संबंध किस भाषा परिवार से है? और इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी, द्रविड़। तमिलनाडु की आधिकारिक और सबसे प्रमुख भाषा तमिल का संबंध द्रविड़ भाषा परिवार से है। द्रविड़ भाषा परिवार में सबसे अधिक बोले जाने वाला भाषा तेलुगु है, जो मुख्यतः आंध्र प्रदेश और तेलंगाना में बोली जाती है। और तमिल भाषा को विश्व का सबसे प्राचीन जीवित भाषा माना जाता है। नेक्स्ट है, भारत का इनमें से कौन सा बैंक सार्वजनिक क्षेत्र का बैंक है? सही जवाब हो जाएगा option B, Indian Overseas Bank. कौन सा? तो इंडियन ओवरसीज बैंक। बैंकों के विलय के बाद 12 सार्वजनिक क्षेत्र के बैंक भारत में हैं। इंडियन ओवरसीज बैंक की स्थापना जो है वो 10 फरवरी 10 फरवरी उन्नीस सौ सैंतीस ईस्वी के एम चिदम्बरम चेट्टियार ने की थी। इसका मुख्यालय चेन्नई तमिलनाडु में स्थित है। सार्वजनिक क्षेत्र के बैंक वे बैंक है जिसमें सरकार की धारिता इक्यावन परसेंट से अधिक है। सार्वजनिक क्षेत्र के बैंकों द्वारा कुल बैंक जमा का लगभग इक्यानवे परसेंट का नियंत्रण किया जाता है। अगला है, खाली स्थान एक सक्रिय पट्टी में स्थित क्षोभ मंडल में अत्यधिक ऊंचाई 12000 मीटर से अधिक वाली पश्चिमी हवाएं होती हैं। इनकी गति गर्मी में 110 किलोमीटर प्रति घंटा तथा सर्दी में एक सौ चौरासी किलोमीटर प्रति घंटा से अधिक होती है। आंसर हो जाएगा सी, जेट धाराएं। मानसून की उत्पत्ति या जेट स्ट्रीम सिद्धांत का प्रतिपादन ईस्ट द्वारा किया गया है। जेट स्ट्रीम ऊपरी वायुमंडल 9 से 18 किलोमीटर के बीच अति तीव्रगामी वायु प्रवाह प्रणाली है। मध्य भाग में इसकी गति अधिकतम 340 किलोमीटर पर घंटा होती है। गांधी इरविन समझौते पर किस वर्ष हस्ताक्षर किए गए थे? आंसर हो जाएगा सी, 1931 में। पाँच मार्च, पाँच मार्च उन्नीस सौ इकतीस को दिल्ली में एक समझौता हुआ। इस समझौते को गांधी इरविन समझौता या दिल्ली पैक्ट कहा जाता है। सरोजिनी नायडू ने गांधी और इरविन को दो महात्माओं का मिलन कहा था। गांधी इरविन समझौते के तहत कांग्रेस को सविनय अवज्ञा आंदोलन स्थगित करना पड़ा था और इस समझौते का मुख्य रूप से गोलमेज सम्मेलन में कांग्रेस की भागीदारी करने के लिए हुआ था। अगला है, स्वतंत्रता के बाद भारत ने खाली स्थान में अपनी पहली पंचवर्षीय योजना शुरू की। सही आंसर हो जाएगा डी, उन्नीस सौ इक्यावन में शुरू की। उन्नीस सौ इक्यावन से उन्नीस सौ छप्पन तक चला था। पहला पंचवर्षीय योजना हेराल्ड डोमर समृद्धि मॉडल पर आधारित था और इस पंचवर्षीय योजना का मुख्य उद्देश्य अर्थव्यवस्था के संतुलित विकास की प्रक्रिया आरंभ करना था।
अगला है, निम्नलिखित यूनानी शासकों में से किसने मेगास्थनीज को चंद्रगुप्त मौर्य के दरबार में भेजा था? और आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी, सेल्यूकस निकेटर। यूनानी शासकों में सेल्यूकस निकेटर ने मेगास्थनीज को चंद्रगुप्त मौर्य के दरबार में भेजा था। चंद्रगुप्त ने लगभग 305 ईसा पूर्व में सेल्यूकस निकेटर को हराया। मेगास्थनीज द्वारा लिखी गई पुस्तक जो है वो इंडिका है। मोहन बगान एथलेटिक क्लब किस शहर में स्थित है? और इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन डी, कोलकाता में स्थित है। मोहन बगान एथलेटिक क्लब फुटबॉल की स्थापना जो है वो पंद्रह अगस्त पंद्रह अगस्त अठारह सौ नवासी ईस्वी को हुआ था। कब हुआ था? पंद्रह अगस्त अठारह सौ नवासी ईस्वी को। भारत का सबसे पुराना फुटबॉल कप जो है वो डुरंड कप है। कब से शुरू हुआ है? तो अठारह सौ अट्ठासी ईस्वी से शुरू हुआ है। इसे भारत का राष्ट्रीय क्लब कहा जाता है मोहन बगान को, और इसे एशिया के सबसे पुराने फुटबॉल क्लब होने का भी गौरव प्राप्त है। अगला है, दो विद्युत परिपथों में प्रवाहित धाराओं का अनुपात एक अनुपात चार है। यदि उनके प्रतिरोधों का अनुपात दो अनुपात एक हो तो उनकी शक्तियों का अनुपात क्या होगा? तो प्रवाहित धाराओं का अनुपात I one बटा आई टू जो है वो कितना है? तो एक बटा चार है। प्रतिरोधों का अनुपात R one by R two कितना है? दो बटा एक। पी बराबर फार्मूला होता है आई स्क्वायर are होता है। तो पी वन बटा पी टू बराबर होता है I one बटा आई टू के square into R one by R two. मान रख दीजिए एक बटा चार के स्क्वायर गुना दो बटा एक हो जाएगा, तो पी वन बटा पी टू बराबर हो जाएगा वन बाई आठ गुना दो बटा एक, यानी चार से कट जाएगा, ये हो जाएगा चार सौ, सॉरी चार सौ सोलह हो जाएगा, सोलह से ये आठ से कट जाएगा, यानी हो जाएगा वन बाई आठ। आंसर जो हमारे पास हो जाएगा कि ए एक अनुपात आठ। एक विद्युत परिपथ तप्त किए जाने पर 540 वाट प्रति मिनट की दर से ऊर्जा की खपत करता है। यदि परिपथ के टर्मिनलों पर वोल्टेज 270 वोल्ट हो तो परिपथ का प्रतिरोध कितना समान रूप से होगा? तो व्यय ऊर्जा जो है 540 वाट है, वोल्टेज 270 है, तो P बराबर फार्मूला होता है V square by R, R बराबर होगा 270 गुना 270, अब बटा कितना हो जाएगा ये 540, यानी 135 ओम हो जाएगा। कितना हो जाएगा ये 135 ओम आएगा। आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी। निम्नलिखित में से प्रकाश के प्रकीर्णन स्कैटरिंग के अनुप्रयोगों की पहचान कीजिए। तो आइए देखते हैं कि कौन सा इसका जो है आंसर हो जाएगा। तो खतरों के संकेतों का लाल होना, समय से पूर्व सूर्योदय, विलंबित सूर्यास्त, तारों का टिमटिमाना, टिड्डल प्रभाव, सूरज का लाल और आकाश का नीला होना। आंसर जो हो जाएगा वो हो जाएगा एक, चार और पाँच हो जाएगा। खतरों के संकेतों का लाल होना जो है वह स्कैटरिंग का है। चार की बात करें तो टिड्डल प्रभाव है और पाँच भी है सूरज के लाल और आकाश का नीला होना है। समय से पूर्व सूर्योदय और विलंबित सूर्यास्त प्रकाश के अपवर्तन के कारण होता है। तारों का टिमटिमाना प्रकाश के अपवर्तन के कारण होता है। उल्टा और बड़ा प्रतिबिंब प्राप्त करने के लिए वस्तु को निम्न में से कहाँ पर रखा जाना आवश्यक है? आंसर हो जाएगा बी, अवतल दर्पण के सी और एफ के अगर हम बीच में रखते हैं, सी और एफ के अगर हम बीच में रखते हैं यहाँ पर वस्तु, तो इसका जो प्रतिबिंब बनेगा ये जो है वो कहाँ बनेगा, यहाँ से जाएगा, ये फोकस होते हुए यहाँ पर जाएगा और ये जो होगा यहाँ है। हमारे पास जो प्रतिबिंब उल्टा जो बनेगा ये यहाँ बनेगा, अगर ये यहाँ है तो, तो आंसर हो जाएगा बी। नेक्स्ट है, यदि एम, भी और यू क्रमशः आवर्धन प्रतिबिंब की दूरी और वस्तु की दूरी निरूपित करते हैं तो लेंस के लिए एम, भी और यू के मध्य सही संबंध क्या होगा? और इसका सही आंसर हो जाएगा कौन सा, तो एम बराबर जो है F minus V by F भी होगा और एम बराबर F by F minus U भी होगा और एम बराबर we by you भी होगा, ये तीनों होगा। आंसर जो हो जाएगा वो क्या हो जाएगा, ये तीनों हो जाएगा बी। उस सही विकल्प का चुनिए जो दी गई श्रृंखला के रिक्त स्थानों में इसी क्रम में रखने पर श्रृंखला तार्किक रूप से पूरी हो जाएगी। इसका सही आंसर जो हो जाएगा वो कौन सा हो जाएगा, तो वो हो जाएगा ऑप्शन ए। ये रखने पर ये श्रृंखला पूरी हो जाएगी। एक निश्चित कूट भाषा में बैक को सत्रह लिखा जाता है, डीटीडीसी को इकतीस लिखा जाता है, उसी कूट भाषा में जाम को कैसे लिखा जाएगा? तो बी का जो होता है दो होता है, एक का एक होता है, सी के तीन होता है, के के ग्यारह होता है, जोड़ के यह सत्रह किया गया है। उसी तरह चार बीस चार तीन को जोड़ के इकतीस किया गया है। इसे अगर जोड़ेंगे तो यह कितना होगा, दस प्लस एक प्लस एक प्लस तेरह बराबर पच्चीस। आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी। गणितीय चिन्हों को सही संयोजन का चयन करें जिन्हें दिए गए समीकरण में स्टार चिन्हों के स्थान पर क्रमिक रूप से रखे जाने पर समीकरण संतुलित हो जाएगा। इसका जो आंसर हो जाएगा वो है बी। अगर बी को रखेंगे तो हो जाएगा, जैसे बी को रखते हैं तेरह गुना सात माइनस बत्तीस प्लस छप्पन भागा चार बराबर जो होगा वो तिहत्तर आ जाएगा, समीकरण सही हो जाएगा, आंसर बी होगा। चौवन का कथन एवं निष्कर्ष का प्रश्न है, आइए देखते हैं। कुछ जूते जो है, कुछ ये हो जाएगा क्या, जूते जो है वो है शर्ट है, क्या है ये हो जाएगा शर्ट है, शर्ट है। उसके बाद कर रहा है सभी शर्ट जो है वो जैकेट है, सभी शर्ट जो है वो क्या है जैकेट है। कुछ जूते जैकेट है तो बिल्कुल सही हो जाएगा, सभी जैकेट जो है जूते हैं ये गलत हो जाएगा। आंसर जो हो जाएगा ऑप्शन डी, केवल निष्कर्ष एक अनुसरण करता है। नेक्स्ट प्रश्न है, उस विकल्प का चयन कीजिए जो पांचवें अक्षर समूह से उसी तरह संबंधित है जिस तरह दूसरा अक्षर समूह पहले अक्षर समूह से संबंधित है और चौथा अक्षर समूह तीसरे अक्षर समूह से। यहाँ पर देख रहे हैं कि बाईस से पी गया है तो ये माइनस नौ है और डी से एच गया है तो प्लस फोर है। उसी तरह भी से अगर एम गया है तो ये माइनस नौ है और उसके बाद जे से एन गया है तो ये प्लस फोर है। यानी जो हमारा सीरीज चल रहा है माइनस नाइन का प्लस फोर का माइनस नाइन का और प्लस फोर का, इस तरह है। इसमें भी यही सीरीज चल रहा है। अगर हम इसका चलेंगे तो P जो है वो माइनस नाइन करेंगे तो क्या हो जाएगा, G हो जाएगा, और X का प्लस फोर करेंगे तो बी हो जाएगा। अब वाई का माइनस नाइन करेंगे तो पी होगा और एस का प्लस फोर करेंगे तो डब्लू होगा। आंसर जो हमारा निकल कर आ जाएगा वो कौन सा हो जाएगा, वो सी हो जाएगा। अगला प्रश्न है कि दी गई आकृति में कितने त्रिभुज है, और इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी, इसमें टोटल जो है वो कितने त्रिभुज है, तो तीस त्रिभुज हो जाएगा। एक निश्चित कूट भाषा में जी बी टी ए को चौबीस के रूप में कूटबद्ध किया जाता है, Z W Q W V I को तीस के रूप में किया जाता है। उसी तरह D L U C P R को किस प्रकार कूटबद्ध किया जाएगा। यहाँ पर देखिए कि जी बी टी ए में कितना है, चार अक्षर है, कितना चार है। अगर चार को छः से गुना करेंगे तो चौबीस हो जाएगा। इसमें पाँच है तो पाँच से गुना छः करेंगे तो तीस हो जाएगा। इसमें तीन तीन छः है, छः गुना छः करेंगे तो कितना होगा, छत्तीस होगा। तो आंसर जो हमारे पास हो जाएगा वो डी हो जाएगा। प्लस का अर्थ माइनस, माइनस का अर्थ गुना, गुना का अर्थ भागा और भागा का अर्थ प्लस है। तो निम्नलिखित समीकरण में से प्रश्नवाचक के स्थान पे क्या आ जाएगा, जब इसे प्रश्न के अनुसार ठीक करेंगे तो ये हो जाएगा हमारे पास कितना, तिरासी प्लस बारह गुना पैंसठ भागा तेरह माइनस सैंतालीस बराबर कितना सॉल्व करेंगे तो ये छियानवे आ जाएगा। यही हमारा आंसर हो जाएगा, ऑप्शन ए हो जाएगा। एक निश्चित कूट भाषा में कोच को इस तरह किया जाता है, बर्थ को इस तरह लिखा जाता है, उसी कूट भाषा में ट्रेन को कैसे लिखा जाएगा। आइए देखते हैं, सी ओ ए सी एच है, इधर है नीचे X A O H C है। यहाँ पर क्या हम लोग देख रहे हैं कि सी से जो है माइनस पाँच कर रहे हैं तो एक्स आ रहा है, ए को इधर लिख दे रहा है, ओ को इधर लिख रहा है, सी को इधर, एच को, यानी शुरुआत को ही सिर्फ माइनस पाँच कर रहा है। अगर हम ट्रेन को उसी तरह लिखेंगे T R A I N, जो कि प्रश्न में पूछ रहा है, तो टी को माइनस पाँच करेंगे तो ओ होगा, ए को इधर लिख देंगे, आर को इधर लिख देंगे, आई को इधर लिख देंगे और एन को इधर लिख देंगे। आंसर जो हमारे पास हो जाएगा वो हो जाएगा डी हो जाएगा। नेक्स्ट है, निम्नलिखित में कौन सी संख्या दी गई श्रेणी में प्रश्नवाचक के स्थान पर आएगी। एक सौ बारह से अगर हम सत्रह जोड़ते हैं तो एक सौ उनतीस आता है। एक सौ उनतीस में प्लस इक्कीस करेंगे तो हमारे पास एक सौ पचास आया, यानी प्लस फोर किया गया है। एक सौ पचास से एक सौ पचहत्तर में है प्लस पच्चीस जोड़ा गया है, और इसमें कितना जोड़ेंगे प्लस फोर करेंगे तो उनतीस जोड़ा गया है, तभी दो सौ चार आया। अब इसमें उनतीस में से प्लस फोर कर देंगे तो प्लस तैंतीस हो जाएगा, और दो सौ चार प्लस तैंतीस कितना हो जाएगा, दो सौ सैंतीस हो जाएगा। आंसर जो हमारे पास हो जाएगा डी हो जाएगा। ए बटा बी बराबर तीन बटा चार, बी बटा सी बराबर चार बटा नौ है, और ए प्लस बी अनुपात बी प्लस सी अनुपात सी अनुपात ए का मान क्या हो जाएगा, तो ये हो जाएगा तीन प्लस चार अनुपात चार प्लस नौ अनुपात नौ प्लस तीन बराबर सात अनुपात तेरह अनुपात बारह। आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी हो जाएगा। कौन सा हो जाएगा, ऑप्शन सी हो जाएगा। नेक्स्ट है इसका मान ज्ञात करें। यहाँ पर क्या है, मान ज्ञात करना है तो सिंपल है, आप इसे ज्ञात कर लीजिएगा। इसका आंसर जो हो जाएगा वो ए हो जाएगा। क्या हो जाएगा, ए हो जाएगा इसका आंसर। दो संख्याओं का महत्तम समावर्त और लघुत्तम समावर्त पाँच और एक सौ पचहत्तर है। दोनों संख्याओं का अनुपात पाँच अनुपात सात दिया हो तो दोनों संख्याओं में से बड़ी संख्या क्या है। तो माना कि दो संख्या कौन कौन है, पाँच एक्स और सात एक्स है। अब पहली संख्या गुना दूसरी संख्या बराबर होता है लसा गुना क्या होता है, मसा होता है। तो ये हो जाएगा एक्स स्क्वायर, एक्स स्क्वायर बराबर कितना हो जाएगा, पच्चीस हो जाएगा, क्योंकि इधर सात पच्चीस पैंतीस है और इधर से ये कटेगा तो पच्चीस आ जाएगा। एक्स बराबर कितना आ जाएगा, पाँच आ जाएगा। बड़ी संख्या सात एक्स है यानी सात गुना पाँच बराबर पैंतीस आ जाएगा। ऑप्शन सी जो है सही हो जाएगा। अगला प्रश्न है कि एक वस्तु के मूल्य में सत्तर परसेंट की वृद्धि की जाती है और फिर इसे अंकित मूल्य पर पाँच परसेंट और बीस परसेंट की योजनागत छूट प्रदान की जाती है। यदि मूल्य का भुगतान नगद में किया जाता है और बीस परसेंट के अतिरिक्त छूट दी जाती है तो उसका प्रतिशत लाभ जो है वो कितना होगा। माना कि वस्तु का क्रय मूल्य जो है वो कितना है, तो क्रय मूल्य बराबर हो जाएगा सौ। अब वस्तु का अंकित मूल्य कितना हो जाएगा, अंकित मूल्य तो ये हो जाएगा सौ गुना एक सौ सत्तर बटा सौ यानी एक सौ सत्तर रुपया। वस्तु के विक्रय मूल्य पर नगद भुगतान पर छूट दिया जा रहा है कितना, पाँच परसेंट और बीस परसेंट की योजनागत छूट प्रदान की गई, यानी हमारे पास जो हो जाएगा एक सौ सत्तर गुना पाँच परसेंट और योजनागत जो है वो बीस परसेंट दिया जा रहा है, यानी दो छूट दिया जा रहा है, एक बीस परसेंट और एक अतिरिक्त बीस परसेंट की छूट दिया जा रहा है। तो ये हो जाएगा, तो ये हो जाएगा कितना, एक सौ तीन दशमलव तीन छः हो जाएगा। अब लाभ प्रतिशत बराबर कितना होगा, लाभ प्रतिशत बराबर हो जाएगा एक सौ तीन दशमलव तीन छः माइनस क्या हो जाएगा सौ, यानी तीन दशमलव तीन छः परसेंट। आंसर जो हो जाएगा वो सी हो जाएगा। उन्नीस सौ चालीस के अंकित मूल्य वाली एक वस्तु को पंद्रह परसेंट की छूट पर बेचा गया, वस्तु किस मूल्य पर बेची गई है। वस्तु का विक्रय मूल्य बराबर जो हो जाएगा वो हो जाएगा कितना, तो उन्नीस सौ चालीस गुना पचासी बटा सौ यानी सोलह सौ उनचास रुपया। क्या हो जाएगा, सोलह सौ उनचास रुपया, ऑप्शन सी हो जाएगा। निम्नलिखित में किसे वन्य घुड़खर अभ्यारण्य घोषित किया गया, किसे वन्य घुड़खर अभ्यारण्य घोषित किया गया? आंसर जो हो जाएगा वो हो जाएगा ए, कच्छ का रन का। कच्छ का रन वन्य घुड़खर अभ्यारण्य घोषित किया गया है। यह एकमात्र स्थान है जहां भारतीय जंगली गधा, जिसे स्थानीय भाषा में खच्चर कहा जाता है, पाया जाता है। यह अभ्यारण्य रेबारी और भरवाड़ जनजातियों की एक बड़ी आबादी का आवास स्थान है। एशियाई जंगली गधे यानी इक्वस हेमियोनस का एक उप प्रजाति होता है। ये विश्व में भारतीय जंगली गधों की आखिरी आबादी कच्छ के रन गुजरात तक ही सीमित है। भारत ने खाली स्थान को हराकर अपना पहला महिला अंडर 19 टी ट्वेंटी क्रिकेट विश्व कप 2023 जीता। आंसर हो जाएगा सी, इंग्लैंड को हराकर। पहला अंडर 19 महिला क्रिकेट विश्व कप 2023 का उपविजेता इंग्लैंड तथा विजेता जो है वो भारत था।
नेक्स्ट है, समाज के कमजोर वर्गों को सामाजिक न्याय दिलाने के लिए महाराष्ट्र में निम्नलिखित में से किस संघ का गठन किया गया था? और इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी, सत्यशोधक समाज को। किसका? सत्यशोधक समाज का। ज्योतिबा राव फूले के द्वारा महाराष्ट्र के निम्न जातियों को कल्याण के लिए 1873 ईस्वी में सत्यशोधक समाज की स्थापना किया गया था। ज्योतिबा फूले ने अपनी पुस्तक गुलामगिरी में निम्न जातियों को पाखंडी ब्राह्मणों एवं उनके अवसरवादी धर्म ग्रंथों से सुरक्षा दिलाने की आवश्यकता पर जोर दिया था। अगला प्रश्न है कि कौन सी नदी घाटी कर्नाटक राज्य के पश्चिमी घाट पर्वत श्रृंखला से निकलती है, जिसकी नोयल, काबिनी, अर्कावती और अमरावती जैसी कई सहायक नदियां हैं? और इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी, कावेरी नदी। कावेरी नदी कर्नाटक के कोडगु जिले के ब्रह्मगिरी पहाड़ी से निकलती है। कावेरी नदी दक्षिण भारत की गंगा नदी कहलाती है और गोदावरी नदी को दक्षिण गंगा नदी नाम से जाना जाता है। कावेरी नदी को दक्षिण भारत की गंगा नदी कहते हैं, ध्यान रखिएगा, दोनों में काफ़ी अंतर है। अब पेरियार को केरल का जीवनदायिनी नदी कहा जाता है। दिल्ली में हुमायूं ने निम्नलिखित में से किस शहर का निर्माण करवाया था? और इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए, दीनपनाह। दिल्ली में हुमायूं ने दीनपनाह शहर का निर्माण कराया था। मुगल बादशाह हुमायूं ने दीनपनाह नगर की स्थापना की। दूसरा मुगल सम्राट हुमायूं ने अठारह सौ पंद्रह सौ तीस में सत्ता संभाली और 1533 में उसे यमुना नदी के तट पर एक नए शहर दीनपनाह की स्थापना की। नेक्स्ट है, भारत में किस संस्था ने स्वयं सहायता समूहों के सभी सदस्यों को डिजिटलीकरण के लिए प्रोजेक्ट ई शक्ति लॉन्च किया? डिजिटलीकरण के लिए प्रोजेक्ट ई शक्ति लॉन्च किया था और इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी, नाबार्ड। भारत में नाबार्ड ने स्वयं सहायता समूहों के सभी सदस्यों को डिजिटलीकरण के लिए प्रोजेक्ट ई शक्ति लॉन्च किया है। ई शक्ति स्वयं सहायता समूहों को डिजिटलीकरण पर एक परियोजना वर्ष 2017 में नाबार्ड द्वारा शुरू की गई थी। निम्नलिखित में किस राज्य में मानसून के निवर्तन के दौरान वर्षा होती है? और आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी, तमिलनाडु में होती है। तमिलनाडु राज्य में मानसून के निवर्तन के दौरान वर्षा होती है। अक्टूबर से दिसंबर माह के मध्य दक्षिण भारत में उत्तर पूर्व मानसून का मौसम रहता है, जो मुख्य रूप से आंध्र प्रदेश, रॉयल सीमा व तमिलनाडु में सक्रिय रहता है। यह तमिलनाडु के मुख्य वर्षा वाली अवधि होती है। राजा राम मोहन राय की पुस्तक गिफ्ट टू मोनोथिस्ट्स मूल रूप से किस भाषा में लिखी गई थी? आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी, फारसी भाषा में लिखी गई थी। राजा राम मोहन राय ने वर्ष 1809 में गिफ्ट टू मोने जो है मोनोथिस्ट लिखी थी, जिसमें एक एकेश्वरवादियों का उपहार नामक प्रसिद्ध पुस्तक कहा जाता है। वर्ष 1820 में राजा राम मोहन राय ने प्रिसेप्ट्स ऑफ जीसस भी लिखी है। ढिमसा लोक नृत्य निम्नलिखित में किस जनजाति द्वारा किया जाता है? ढिमसा लोक नृत्य, और इसका जो सही आंसर हो जाएगा वो कौन सा हो जाएगा? ढिमसा लोक नृत्य आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए अराकू घाटी। ढिमसा लोक नृत्य पोरजा जनजाति द्वारा किया जाता है, अराकू घाटी के जनजाति द्वारा भी किया जाता है। और दिमसा लोक नृत्य जो है आंध्र प्रदेश पर एक आदिवासी नृत्य है। दिमसा आंध्र प्रदेश की एक आदिवासी नृत्य है। उच्च शिक्षा के लिए भारत की आधिकारिक भाषा के रूप में अंग्रेजों को खाली स्थान द्वारा संकल्प निर्माण में शामिल किया गया था और इसका सही आंसर हो जाएगा option B Lord Macaulay. Next है, एक तत्व एक क्लोरीन के साथ अभिक्रिया करके एक उच्च गलनांक वाला यौगिक एसी निर्मित करता है। यह यौगिक जल में विलय भी हो जाता है। तत्व एक के क्या होने की संभावना सबसे प्रबल है? और इसका सही आंसर जो हो जाएगा ऑप्शन ए सोडियम, सोडियम है। यदि तत्व ए आयरन होता तो सी एल से अभिक्रिया करके F E C L three बनता, लेकिन अगर सोडियम है तो यह अभिक्रिया करके एन ए सी एल बनाता है। क्या है? एन ए सी एल बनाता है। तो आंसर हो जाएगा ए। इनमें से किन दो तत्वों में युग्म में संयोजी इलेक्ट्रॉनों की संख्या समान होती है? आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी पी बी और सी, दो तत्व संयोजी इलेक्ट्रॉनों की संख्या समान होती है। अगला है, निम्न में से कौन सा गुणधर्म आवर्त सारणी में समूह में नीचे जाने पर समान ही बना रहता है? और इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी संयोजकता। C U C L two विलयन का रंग कैसा होता है? सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी नीला हरा होता है। कैसा होता है? नीला हरा होता है। सामान्य जलीय प्राणी जैसे मछलियां अपशिष्ट का उत्सर्जन इनमें से किस रूप में करती है? आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी अमोनिया के रूप में करती है। अमोनिया का रासायनिक सूत्र जो होता है वो एन एच थ्री होता है। यूरिया का रासायनिक सूत्र जो होता है N H two C O N H two होता है। उस वेन आरेख का चयन करो जो निम्नलिखित वर्गों के बीच के संबंध को सर्वोत्तम ढंग से दर्शाता है। चम्मच, सूप, चावल। सही जो आंसर हो जाएगा वो कौन सा हो जाएगा? तो वो हो जाएगा टी। तीनों जो है एक दूसरे से डिफरेंस है। उत्तर आकृतियों में से उस उपयुक्त आकृति का चयन कीजिए जो प्रश्नवाचक चिन्ह को प्रतिस्थापित कर सके। सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए। अंग्रेजी वर्णमाला क्रम के आधार पर दी गई श्रृंखला में प्रश्न चिन्ह के स्थान पर क्या आना चाहिए? यहाँ देखिए टी से आर गया है माइनस दो है, आर से पी गया है माइनस दो है, पी से एन गया है माइनस दो है, एन से माइनस दो जाएगा तो एल होगा। ई से सी गया है माइनस दो, सी से ए गया माइनस दो, ए से बाई गया माइनस दो, अब बाई से माइनस दो जाएगा तो हमारा जो आएगा वो डब्लू होगा। फिर उसी तरह ओ से एम गया है माइनस दो, एम से गया तो फिर आई से माइनस दो जाएगा तो क्या होगा, जी होगा। आंसर जो निकल कर आएगा वो सी होगा। सात व्यक्ति है जो क्या है एक सीधी पंक्ति में दक्षिण की ओर मुख करके बैठे हैं। बी के बाईं ओर केवल दो व्यक्ति बैठे हैं, एम जी के दाईं ओर तीसरे स्थान पर बैठा है, एम और डब एम और बी का निकटतम पड़ोसी यू है, डी के ठीक बाईं ओर बैठा है, डी और जी के बीच कुल कितने व्यक्ति बैठे हैं। यहाँ ध्यान रखिएगा, यहाँ उत्तर की ओर आता तो इधर मुंह से बनाते हैं, लेकिन ये दक्षिण की ओर है तो ये इधर हमें अरेंज करके बनाना होगा। इसीलिए प्रश्न में थोड़ा सा कन्फ्यूजन है, ध्यान से देखिएगा, कहीं ऐसे प्रश्न को गलती करके उत्तर कर न दीजिएगा और आंसर भी वही रहे। तो अगर प्रश्न के अनुसार अरेंज कीजिएगा तो के होगा, डी होगा, एम यहाँ पर होगा, यहाँ पर यू होगा, बी होगा, जी होगा, आर होगा। ये जो होगा वो बाएं होगा और ये इधर जो होगा वो दाएं होगा। तो आंसर जो हमारे पास हो जाएगा वो हो जाएगा डी तीन हो जाएगा। आई का अर्थ है प्लस, जे का अर्थ है गुना, के का अर्थ है भागा, एल का अर्थ है माइनस। तो निम्नलिखित समीकरण में प्रश्न चिन्ह के स्थान पर क्या आएगा? जब उसे व्यंजक में रखेंगे तो हमारे पास होगा एक सौ उन्नीस प्लस सात गुना तीन माइनस पचास भागा पाँच माइनस पैंतालीस। जब इसे सोल्व कीजिएगा तो आएगा पचासी, यही हमारा आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी। छब्बीस जनवरी 2003 को सप्ताह का कौन सा दिन था? तो आइए इसे निकालते हैं। छब्बीस जनवरी 2003 बराबर जो हो जाएगा 2000 वर्ष प्लस दो वर्ष जो कि समान है प्लस छब्बीस दिन हो जाएगा। 2000 वर्ष में जो है वो जीरो दिन हो जाएगा विषम, दो वर्ष में विषम दिन दो हो जाएगा, छब्बीस दिन में विषम जो होगा छब्बीस बटा सात से करेंगे भागा देंगे तो सात पाँच दिन हो जाएगा। अब कुल विषम दिनों की संख्या जीरो प्लस दो और प्लस पाँच बटा सात बराबर जीरो दिन आ जाएगा। तो छब्बीस जनवरी 2003 का कौन सा दिन होगा? जीरो जो हम कोड करते हैं वो रविवार को करते हैं, सोमवार को एक, मंगल को दो, बुध के तीन, गुरुवार को चार, शुक्रवार पाँच, शनिवार छः। आंसर जो हमारे पास हो जाएगा जीरो दिन, यानी छब्बीस जनवरी 2003 का कौन सा दिन था? तो होगा रविवार। अगला प्रश्न है, एक निश्चित तरीके से लिखा गया इसे और इसे लिखा गया इस तरह से, तो समांतर का पालन करते हुए इसको किस तरह हमें लिखना है। तो यहाँ पर देखिए कि बी से क्या किया है कि प्लस फोर फाइव किया है तो जी है, और यू से प्लस फाइव किया है तो जेड है। तेईस को क्या किया है माइनस पाँच किया है तो अठारह आ गया है, और जी को प्लस फाइव किया है तो एल है। माने सब में प्लस फाइव किया है, लेकिन जहाँ डिजिट है वहाँ माइनस कर दिया है। अगर सेम अगर उसी तरह हम रखेंगे जी यू अठारह एन को, तो यहाँ पर क्या होगा, जी से माइनस फाइव करेंगे तो एल होगा, सॉरी माइनस में प्लस फाइव करेंगे तो एल होगा, इसमें प्लस फाइव करेंगे तो जेड होगा, अठारह में से माइनस फाइव करेंगे क्योंकि डिजिट है तो तेरह है, एन में से प्लस फाइव करेंगे तो एस होगा। आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए। शब्द हिंदुस्तान में आगे और पीछे दोनों दिशाओं में ऐसे कितने अक्षर युग्म मौजूद हैं जिनके बीच शब्द में उतने ही अक्षर है जितने उनके बीच अंग्रेजी वर्णमाला में है। तो हमारे पास जो है वो एच आई से है, एस टी से है, और हमारे पास किससे आएगा तो आएगा ये तो हिंदुस्तान में से तीन अक्षर युग्म मौजूद है जिनके बीच शब्द उतने ही अक्षर है जिनके बीच अंग्रेजी वर्णमाला के क्रम में है। आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी। क्या हो जाएगा? ऑप्शन बी हो जाएगा। तो आंसर होगा तीन। उस संख्या का चयन कीजिए जो निम्नलिखित श्रेणी में प्रश्न चिन्ह के स्थान पर आएगी। अट्ठाईस से बत्तीस गया है प्लस चार है, बत्तीस से उनचालीस गया प्लस सात है, उनचालीस से बावन गया है प्लस तेरह है, ये प्लस बाईस है। अब क्या होगा हमें ये देखना है, लेकिन ये सीरीज किससे बन रहा है, तो चार से सात गया है प्लस तीन है, सात से तेरह है प्लस छः है, तेरह से बाईस है प्लस नौ है, तो अब प्लस बारह हो जाएगा।
बाईस से चौंतीस अगर करेंगे तो बाईस में बारह जोड़ेंगे तो क्या होगा, चौंतीस, और चौंतीस को चौहत्तर से जोड़ेंगे तो एक सौ आठ आ जाएगा। यही हमारा आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी, यानी यहाँ दो सीरीज में जाएगा। उस संख्या का चयन कीजिए जो निम्नलिखित श्रेणी में प्रश्न चिन्ह के स्थान पर आएगा। अठारह से उन्नीस गया यानी एक के स्क्वायर गया है, उन्नीस से अट्ठाईस गया है मतलब समझ रहे हैं कितना, नौ गया है तो तीन के स्क्वायर है, अट्ठाईस से तिरपन गया है यानी ये पच्चीस का अंतर है तो पाँच के स्क्वायर है, तिरपन से एक सौ दो गया है तो कितना है, तो उन नौ के अंतर है, कितना हो रहा है मतलब उनचास का अंतर हो रहा है, तो ये हो जाएगा सात के स्क्वायर। अब क्या होगा, नौ के स्क्वायर होगा क्योंकि एक तीन पाँच सात नौ के नौ नौ इक्यासी यानी एक सौ दो प्लस इक्यासी कितना हो जाएगा, एक सौ तिरासी। आंसर जो हो जाएगा ऑप्शन ए हो जाएगा। वह बड़ी से बड़ी संभावित लंबाई ज्ञात कीजिए जिसका उपयोग छः मीटर, पाँच मीटर और पच्चीस सेंटीमीटर और बारह मीटर पचास सेंटीमीटर की लंबाई को पूर्ण मापने के लिए होगा। छः मीटर, पाँच मीटर पच्चीस सेंटीमीटर और बारह मीटर पचास सेंटीमीटर का। तो यहाँ पर छः मीटर को लिख सकते हैं छः सौ मीटर, इसे लिख सकते हैं तीन गुना दो गुना पाँच गुना पाँच हो जाएगा। पाँच सौ पच्चीस मीटर को लिख सकते हैं कितना, पाँच मीटर पच्चीस सेंटीमीटर को पाँच सौ पच्चीस, तो इसको लिख सकते हैं सात गुना तीन गुना पाँच गुना पाँच। और बारह सौ पचास मीटर को हम लिख सकते हैं, बारह सौ पचास मीटर नहीं होगा, सॉरी सेंटीमीटर होगा, ये भी सेंटीमीटर, वो भी ऊपर वाला सेंटीमीटर है, सेंटीमीटर वाला बारह सौ पचास को लिख सकते हैं पाँच गुना पाँच गुना पाँच गुना पाँच गुना दो। अब इन सब का अगर हम मासा निकालेंगे तो पच्चीस सेंटीमीटर निकलेगा, यानी जीरो दशमलव दो पाँच मीटर होगा। बड़ी से बड़ी संभावित लंबाई होगा जीरो दशमलव दो पाँच मीटर हो जाएगा। चार सप्ताह की अवधि के दौरान आवश्यक वस्तुओं पर एक परिवार का साप्ताहिक औसत व्यय चौदह सौ पचहत्तर था। पहले तीन सप्ताहों के दौरान रविवार ने ऐसी वस्तुओं पर क्रमशः बारह सौ, पंद्रह सौ और अठारह सौ पचहत्तर व्यय किए। साप्ताहिक औसत को बनाए रखने के लिए अंतिम सप्ताह में परिवार ने इन वस्तुओं को कितना व्यय किया? तो चलिए अभीष्ट राशि जो हमारे पास आ जाएगा वो कितनी आ जाएगा, तो चौदह सौ पचहत्तर गुना चार माइनस करना है बारह सौ प्लस पंद्रह सौ प्लस अठारह सौ पचहत्तर यानी उनसठ सौ माइनस पैंतालीस सौ पचहत्तर यानी हो जाएगा तेरह सौ पच्चीस। सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी। एक निश्चित धनराशि पर नौ परसेंट वार्षिक ब्याज की दर से दो वर्षों में प्राप्त होने वाले चक्रवृद्धि ब्याज और साधारण ब्याज का अंतर संतानवे दशमलव दो है, तो निवेशित धनराशि ज्ञात कीजिए। तो दो वर्ष के लिए डी बराबर जो होता है पी आर स्क्वायर बटा सौ के स्क्वायर, तो संतानवे दशमलव दो बराबर क्या होगा, पी गुना नौ के स्क्वायर अब बटा कितना हो जाएगा दस हज़ार। तो संतानवे दशमलव दो बराबर हो जाएगा नौ लाख बहत्तर हज़ार बटा इक्यासी, यानी ये कितना आ जाएगा, बारह हज़ार आ जाएगा। तो धनराशि कितना आंसर आ गया, बारह हज़ार, ऑप्शन डी हो जाएगा। नेक्स्ट है, हरीश के मासिक वेतन पैंतालीस हज़ार में से एक बटा तीन शिक्षा पर, दो बटा छः भोजन पर, अन्य आवश्यकताओं पर खर्च होता है। शेष वेतन की वह बचत करता है, तो बचत की राशि कितनी है? हरीश का मासिक वेतन कितना है, तो यह है पैंतालीस हज़ार। खर्च कितना हो रहा है, खर्च जो हो रहा है शिक्षा पर प्लस भोजन पर तथा अन्य पर, तो एक बटा तीन और प्लस दो बटा छः यानी दो बटा तीन हो जा रहा है। शेष वेतन एक माइनस दो बटा तीन करा जाए, घटाया जाए तो कितना होगा, एक बटा तीन बचा। तो शेष जो वेतन बचेगा वो पैंतालीस हज़ार का कितना, एक बटा तीन बराबर पंद्रह हज़ार। आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी हो जाएगा, कितना, सी। किसी सप्ताह एक कर्मचारी की औसत आय एक सौ अस्सी है, उसे सोमवार से शनिवार तक इतना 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 रुपया कमाए, रविवार की उसकी आय ज्ञात करें। तो सात गुना एक सौ अस्सी तो हो जाएगा, ये औसत हो गया। औसत माने रविवार की आय निकालने के लिए हमको क्या करना होगा, कुल जो है पूरे सात दिन का, तो सात गुना एक सौ अस्सी माइनस में से सबके जोड़ देंगे तो रविवार का निकल जाएगा एक सौ सत्तर प्लस एक सौ पैंसठ प्लस एक सौ पचासी प्लस दो सौ पच्चीस हो जाएगा ये बारह सौ साठ माइनस दस सौ पचहत्तर, रविवार का हो जाएगा एक सौ अट्ठासी रुपया। आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए। जब हवा के प्रवाह की दिशा अत्यधिक स्थिर हो, उन क्षेत्रों में निर्मित अर्धचंद्राकार बालू के टीले क्या कहलाते हैं? और इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए, बरखान। बरखान तुर्की में अधिक संख्या में पाए जाते हैं। पवन द्वारा रेत एवं बालू के निक्षेप से निर्मित स्तूपों को बालू का स्तूप कहा जाता है। भारत में जून खाली स्थान में पेट्रोल की कीमतों में मुक्त और निर्विनियमित किया गया है, और इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन डी, जून 2010 में पेट्रोल की कीमतों को मुक्त और निर्विनियमित किया गया है। नेक्स्ट है, लाल और पीली मिट्टी खाली स्थान और खाली स्थान के कुछ हिस्सों में आसानी से पाई जा सकती है, और इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी, लाल और पीली मिट्टी उड़ीसा और छत्तीसगढ़ के कुछ हिस्सों में आसानी से पाई जा सकती है। जवाहरलाल नेहरू ने निम्नलिखित में से किस अधिनियम को दासता का एक नया घोषणा पत्र, a new charter of slavery के रूप में वर्गीकृत किया था? आंसर हो जाएगा सी, भारत सरकार अधिनियम उन्नीस सौ पैंतीस। भारत सरकार अधिनियम उन्नीस सौ पैंतीस के बारे में पंडित नेहरू ने कहा था कि यह अनेक ब्रेकों वाली इंजन रहित गाड़ी है तथा जिन्ना ने इसे पूर्णतः सड़ा और मूल रूप से बुरा कहा था। अगला है, पंचायती राज की त्रिस्तरीय प्रणाली की अनुशंसा पहली बार उन्नीस सौ सत्तावन में खाली स्थान के द्वारा की गई थी। आंसर हो जाएगा सी, बलवंत राय मेहता समिति के द्वारा की गई थी। पंचायती राज व्यवस्था का शिल्पी यानी वास्तुकार बलवंत राय मेहता को कहा जाता है। भारत में पंचायती राज व्यवस्था का उद्घाटन पंडित जवाहरलाल नेहरू ने दो अक्टूबर, दो अक्टूबर उन्नीस सौ उनसठ ईस्वी को नागौर राजस्थान से किया था।
चीनी उद्योग के लिए प्राथमिक कच्चा माल खाली स्थान है और इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी गन्ना है। भारत में प्रथम चीनी मिल की स्थापना देवरिया प्रतापपुर में 1903 में किया गया था। भारत सरकार ने राष्ट्रीय मधुमक्खी पालन एवं शहद मिशन नाम की एक नई केंद्रीय क्षेत्र योजना को मंजूरी दी है जो खाली स्थान के क्रांति से जुड़ी है और इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी मिष्ठान। लॉर्ड डलहौजी ने विलय नीति के तहत किस वर्ष झांसी को विलय किया था? और इसका आंसर हो जाएगा ए अठारह सौ तिरपन ईस्वी में। लॉर्ड डलहौजी के व्यापक सिद्धांत अथवा राज्य हड़पने की नीति के तहत पहली बार 1848 ईस्वी में, 1848 ईस्वी में सतारा को विलय किया था। किसे विलय किया था? सतारा को विलय किया। डलहौजी द्वारा विलय किया गया अठारह सौ उनचास में जैतपुर को और अठारह सौ उनचास में ही संभलपुर को, 1850 में बघाट को, अठारह सौ बावन में उदयपुर को, तिरपन में झांसी को, अठारह सौ चौवन में नागपुर को और सबसे लास्ट में अठारह सौ छप्पन में जो किया गया है अवध को। नेक्स्ट है, प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने खाली स्थान में जल जीवन मिशन का शुभारंभ किया। आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी 2019 में जल जीवन मिशन का शुभारंभ किया। जल जीवन मिशन का उद्देश्य 2024 तक सभी ग्रामीण घरों में पाइप द्वारा शुद्ध पेयजल प्रतिदिन 55 लीटर, प्रतिदिन 55 लीटर प्रति व्यक्ति उपलब्ध कराना है। जल जीवन मिशन के तहत गोवा ग्रामीण क्षेत्रों में 100% घरेलू नल कनेक्शन प्रदान करने वाला पहला हर घर जल राज्य बन गया है। एम चिन्नास्वामी क्रिकेट स्टेडियम किस शहर में स्थित है? और इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी बेंगलुरु में स्थित है। एम चिन्नास्वामी स्टेडियम की स्थापना कब की गई थी? तो उन्नीस सौ उनहत्तर ईस्वी में हुई थी। एक वयस्क मानव मूत्र में कौन कौन से पदार्थ होते हैं? और इसका सही आंसर हो जाएगा सी पंचानवे परसेंट जल, अढ़ाई परसेंट यूरिया और ढाई परसेंट अन्य अपशिष्ट जो है उत्पाद होते हैं। मूत्र जो होता है अम्लीय प्रकृति का होता है। चौबीस घंटा में लगभग डेढ़ लीटर मूत्र बनता है। निम्नलिखित में कौन सा जीव भोजन को शरीर से बाहर विखंडित करता है और फिर पचे हुए भोजन का अवशोषण कर लेता है? आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी मशरूम। नेक्स्ट है, निम्न में कौन सा ऊतक वृक्क नलिकाओं की भित्तियों का निर्माण करता है? सही जवाब हो जाएगा ऑप्शन डी उपकला ऊतक। उपकला ऊतक वृक्क नलिकाओं की भित्तियों का निर्माण करता है। नेक्स्ट प्रश्न है, निम्नलिखित में कौन सा इकोलॉजिकल फुटप्रिंट के मापने की सबसे सामान्य इकाई है? और इसका सही आंसर हो जाएगा option D global hectare. Ecological footprint को मापने की इकाई ग्लोबल हेक्टेयर है। पारिस्थितिकी पदचिन्ह पारिस्थितिकी तंत्रों पर मानवीय मांग का मापक है। यह इंसान की मांग की तुलना पृथ्वी की पारिस्थितिकी के पुनरुत्पादन करने की क्षमता से करता है। नेक्स्ट है, मनुष्यों में अंतःश्रवण के संबंध में नीचे दिए गए सभी कथनों में से केवल एक को अलावा अन्य सभी सही है। इसमें से गलत कथन की पहचान करना है कि कौन सा गलत कथन है। तो पसलियां अंदर धंसती है और डायफ्राम ऊपर की ओर फूलता है, ये गलत है। पसलियां ऊपर उठती है और डायफ्राम सपाट होता है, ये सही है। बच गुहा बड़ी हो जाती है, फेफड़ों द्वारा वायु का अंतर्ग्रहण होता है, ये सही है। आंसर जो हो जाएगा ऑप्शन ए हो जाएगा। एक निश्चित कूट भाषा में पंच को इस तरह लिखा जाता है, सवाल को इस तरह लिखा जाता है, उसी कूट भाषा में कर्मा को किस प्रकार लिखा जाएगा। तो यहाँ पर आइए लिख कर देखते हैं। P U N C H को लिखा गया है, O W M E G लिखा गया है। यहाँ से देखते हैं कि पी से माइनस एक किया है, यू से प्लस दो किया है, एन से एम जो है माइनस एक किया गया है, सी से ई जो है प्लस दो किया गया है और एस से जी माइनस वन किया गया है। यानी हमारे पास सीरीज चला है माइनस एक प्लस दो माइनस एक प्लस दो माइनस एक, इस तरह के चला है। अगर उसी तरह कर्मा को हम लिखेंगे के ए आर एम ए कर्मा को, यहाँ पर से माइनस अगर एक करेंगे तो ये जे होगा, इसे प्लस दो करेंगे तो सी होगा, इसे माइनस एक करेंगे तो क्यू होगा, एम से प्लस दो करेंगे तो ओ होगा, ए से माइनस एक करेंगे तो जेड होगा। आंसर जो होगा ऑप्शन सी होगा। मदन और मोहन कुछ व्यक्तियों की एक पंक्ति में खड़े हैं। मदन पंक्ति के बाएं सिरे से सोलहवें स्थान पर खड़ा है और मोहन पंक्ति के दाएं सिरे से उन्नीसवें स्थान पर खड़ा है। यदि वे दोनों आपस में अपना स्थान बदल लेते हैं तो मदन बाएं सिरे से अट्ठाईसवें स्थान पर आ जाता है। पंक्ति में कुल कितने व्यक्ति खड़े हैं? तो पंक्ति में बाएं सिरे से मदन का स्थान सोलहवां है और दाएं सिरे से मोहन का स्थान उन्नीसवां है। अब स्थान परिवर्तन कर रहा है तो एक हो जा रहा है अट्ठाईसवां और एक हो जा रहा है उन्नीसवां हो जा रहा है और दाएं सिरे से उन्नीसवां। तो पंक्ति में कुल व्यक्ति जो हो जाएगा वो कितना हो जाएगा? तो अट्ठाईस प्लस उन्नीस माइनस एक बराबर सैंतालीस माइनस एक बराबर कितना होगा? छियालीस। आंसर जो होगा वो डी होगा। सात डब्बा है, एक के ऊपर एक करके रखे गए हैं, लेकिन जरूरी नहीं कि क्रम में हो। एस नीचे से तीसरे स्थान पर है, पी और एस के बीच केवल भी है, टी और भी के बीच केवल तीन डिब्बे रखे गए हैं, टी यू के ठीक नीचे रखा हुआ है, क्यू एस के ठीक ऊपर रखा हुआ है, आर स्थान ऊपर से तीसरा है, यू और एस के बीच कितने डब्बे रखे गए हैं। तो यहाँ पर जब हम रखेंगे तो U T R Q S V P इस तरह अरेंज होंगे। तो आंसर जो हमारे पास हो जाएगा वो हो जाएगा बी, तीन हो जाएगा। एक निश्चित कूट भाषा वाला प्रश्न है, काफ़ी इजी होता है, आप इसे सोल्व कर दीजिएगा। इसका जो आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा ए। अगला जो है वो ब्लड रिलेशन का है, इस परिवार में छह सदस्य है, कह रहा है कि जेड जो है वो भी का पुत्र है। क्या है? भी का जो पुत्र है वो जेड हो रहा है। उसके बाद कह रहा है कि एम भी का भाई है, एम जो है वो क्या है? भी का भाई है। क्या है? भी का भाई है। उसके बाद कह रहा है डी और भी जो विवाहित युगल है, ये दोनों जो है वो एक दूसरे को से शादी किया हुआ विवाहित है। और पी है डी का पुत्री, पी जो है वो डी का पुत्री है, यानी जेड और पी जो है एक दूसरे को क्या हो जाएगा? तो भाई हो जाएगा, भाई बहन। तो आंसर हो जाएगा डी भाई हो जाएगा। जेड का पी से, ये भी ध्यान दीजिएगा कि यहाँ भाई और बहन दोनों ऑप्शन है, तो जेड का पी से क्या संबंध है? जेड का पी से संबंध पूछ रहा है तो पी का भाई है जेड।
यदि इक्कीस फरवरी 2005 को रविवार था तो इक्कीस फरवरी 2007 को सप्ताह का कौन सा दिन होगा? इक्कीस फरवरी 2005 से इक्कीस फरवरी 2007 तक विषम दिनों की संख्या जो होगा एक प्लस एक बराबर कितना दिन हो गया? दो दिन हो गया। एक प्लस एक दो दिन हो गया, यानी दो दिन बढ़ जाएगा। रविवार प्लस दो दिन कितना हो जाएगा? मंगलवार। क्या हो जाएगा? मंगलवार। सोमवार प्लस मंगलवार मंगलवार। आंसर जो हो जाएगा ए हो जाएगा। अगला है अंग्रेजी वर्णमाला क्रम के आधार पर जो है वो करना है। जे यू जी को एल एस आई का वही संबंध है जो डब्ल्यू आई एन को बाई जी पी से है, उसी पैटर्न पर पालन करते हुए ए पी टी का खाली स्थान से संबंध बताना है। तो जे से जो है एल गया है वो प्लस दो है, यू से एस गया है माइनस दो है, जी से एस गया है प्लस दो है, यानी सीरीज प्लस दो माइनस दो और प्लस दो का है। तो ए पी टी को कर देते हैं, ए से प्लस दो करेंगे तो हमारे पास आएगा सी, और पी से माइनस दो करेंगे तो हमारे आएगा एन, और टी से प्लस दो करेंगे तो आएगा भी। आंसर होगा C N B, option A सही हो जाएगा। 118 की बात करें तो फिगर वाला प्रश्न इजी होता है, इसका आंसर जो हो जाएगा वो एक हो जाएगा। दिए गए आकृति में कितने त्रिभुज है? इसमें टोटल त्रिभुज जो है वो कितने हैं? बाईस है। कथन और निष्कर्ष का प्रश्न है, आइए चलिए इसे सोल्व करते हैं। कुछ कार जो है वो क्या है? रॉकेट है। कुछ कार जो यहाँ पर क्या हो जा रहा है वो रॉकेट हो जा रहा है। ये रॉकेट है और ये क्या है? कार है। उसके बाद कह रहा है कि सभी जो रॉकेट है वो इंजन है। ये क्या है? इंजन है, इंजन है। तो निष्कर्ष में आते हैं, कुछ इंजन रॉकेट है बिल्कुल सही, कुछ इंजन कारें हैं ये भी सही, तो दोनों सही है, तो ए और दो अनुसरण करता है। छियासी पचहत्तर बारह तीन को एक निश्चित संख्या में भाग देने पर भागफल तैंतीस हज़ार छः सौ ग्यारह और शेषफल चौंतीस सौ पचासी आता है। भाजक ज्ञात करना है, तो भाज्य बराबर जो हमारे पास होता है वो क्या फार्मूला होता है जानते हैं? भाजक गुना भागफल प्लस जो होता है क्या होता है? शेषफल होता है। यानी हमारे पास जो होता है छियासी पचहत्तर बारह तीन बराबर भाजक गुना तैंतीस छः ग्यारह ग्यारह प्लस चौंतीस पचासी। जब इसे हल करिएगा भाजक बराबर आ जाएगा आठ छः सात एक छः तीन आठ बटा तैंतीस छः ग्यारह ग्यारह, आंसर हो जाएगा दो सौ अंठावन। कौन सा हो जाएगा? दो सौ अंठावन, ऑप्शन बी सही हो जाएगा। अगला है ए और बी का अनुपात जो है वो चार अनुपात तीन है। ए की व्यय उसकी आय का पाँच बटा बारह है और बी की व्यय उसकी आय का सात बटा पंद्रह है। उनके व्यय का अंतर पैंतालीस सौ है, तो बी की आय क्या होगा? ए और बी की आय क्रमशः कितना है? चार एक्स और कितना है? थ्री एक्स है। कितना है? चार एक्स और थ्री एक्स है। ए का व्यय कितना हो जाएगा? चार एक्स गुना पाँच बटा बारह यानी पाँच एक्स बटा तीन। बी का ब्याज कितना है, थ्री एक्स गुना सात बटा पंद्रह यानी सात एक्स बटा पाँच। अब प्रश्नानुसार कह रहा है कि पाँच एक्स बटा तीन माइनस सात एक्स बटा पाँच बराबर कितना है, पैंतालीस सौ। एक्स के मान निकालिएगा तो सोलह हज़ार आठ सौ पचहत्तर आ जाएगा। तो बी की आय कितना हो जाएगा, बी की जो है वो आय हो जाएगा थ्री एक्स यानी थ्री गुना सोलह हज़ार आठ सौ पचहत्तर, यानी आंसर हमारे पास हो जाएगा पचास हज़ार छः सौ पच्चीस, पचास हज़ार छः सौ पच्चीस आंसर जो हो जाएगा वो हो जाएगा बी। अगला प्रश्न है कि यदि पाँच अंक वाली संख्या छः सात छः एक्स बाई तीन सात और ग्यारह से विभाजित है तो three x minus five y का मान ज्ञात करें। इसमें दो कंडीशन लगा के हमें यूज करना होगा। एक तो यूज करना होगा कि तीन से विभाज्य का नियम जानना होगा कि वो अंकों का योग जो है तीन से गुणज होना चाहिए, और एक ग्यारह वाला कंडीशन होना चाहिए कि छः सात छः एक्स बाई है, इसे हमें क्या करना होगा कि छः का इस छः से और इसे जोड़ के इसे घटाना होगा, यानी छः प्लस छः प्लस बाई माइनस सात प्लस एक्स, ये घटाना होगा। तो या तो जीरो या ग्यारह आना चाहिए। ये सब दोनों कंडीशन लगा के जब हल कीजिएगा एक्स और बाई का जो मान आएगा तो एक्स बराबर जो आ जाएगा आठ, और बाई बराबर आ जाएगा तीन। और फिर इस इक्वेशन में रख दीजिएगा three x minus five y में, तो आंसर जो हमारे पास आ जाएगा वो नौ हो जाएगा। आंसर होगा ऑप्शन ए। अगला प्रश्न है कि जीरो दशमलव चार तीन छः तीन छः तीन छः को तुल्य भिन्न के रूप में निरूपित कीजिए। इसे लिख सकते हैं जीरो दशमलव चार और तीन छः बार बार है तो उसे रेकरिंग कर दिया गया है। इसे लिख सकते हैं चार सौ छत्तीस माइनस चार बटा नौ सौ नब्बे बराबर चार सौ बत्तीस बटा नौ सौ नब्बे बराबर चौबीस बटा पच्चीस, चौबीस बटा पच्चीस सॉरी नहीं चौबीस बटा पचपन। आंसर हमारे पास हो जाएगा कौन सा, डी हो जाएगा। Two x minus three y plus seven z और four z minus five x का योगफल को बारह एक्स माइनस जेड से घटाएं। तो सबसे पहले जो है बारह एक्स माइनस जेड से घटाना है कितना, तो ये करेंगे two x two x minus three y plus seven z और plus four z minus five x. इसे और थोड़ा करेंगे तो ये हो जाएगा बारह x minus z minus two x minus three y plus seven z plus four z minus five x बराबर हो जाएगा बारह एक्स माइनस जेड, बारह x minus z plus three x plus three y minus ग्यारह जेड यानी पंद्रह x plus three y minus बारह जेड। सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन डी। किस युद्ध के बाद जर्मनी का एकीकरण पूरा हुआ? और इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए, सेडान का युद्ध। सेडान का युद्ध जो है अठारह सौ सतहत्तर, अठारह सौ सत्तर ईस्वी में फ्रांस एवं जर्मनी के बीच हुआ। नेपोलियन थर्ड ने एक सितंबर अठारह सौ सत्तर को आत्मसमर्पण, आत्मसमर्पण परसा के समक्ष कर दिया। फ्रैंकफर्ट की संधि दस मई अठारह सौ इकहत्तर ईस्वी को परसा यानी जर्मनी और फ्रांस के बीच हुआ। मंगोलिया की राजधानी और मुद्रा क्रमशः है। सही आंसर हो जाएगा सी, उलान बटोर जो है राजधानी है और तुगरिक जो है इसकी मुद्रा है। ताशकंद जो है उज्बेकिस्तान की राजधानी है। Ace against odds, ace against odds किसकी आत्मकथा का शीर्षक है? आंसर हो जाएगा डी, सानिया मिर्जा के। हाल ही में किस न्यूरोटेक्नोलॉजी कंपनी के वैज्ञानिकों और इंजीनियरों द्वारा पहली बार इंसानी दिमाग में ब्रेन चिप लगाया है? किस न्यूरो टेक्नोलॉजी कंपनी के वैज्ञानिकों और इंजीनियरों द्वारा पहली बार इंसानी दिमाग में ब्रेन चिप को लगाया गया है? तो इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए, न्यूरालिंक। क्या है? न्यूरालिंक। और ये कंपनी किसका है? तो एलन मास्क का है। किसका है? एलन मास्क का है। सह संस्थापक एलन मास्क हैं इसके। आईसीसी महिला टी ट्वेंटी विश्व कप 2024 का आयोजन किस देश में किया जाएगा? और इसका आंसर हो जाएगा डी, बांग्लादेश में किया जाएगा। भारत का पहला आई ए स्कूल कहाँ लॉन्च किया गया? ए आई स्कूल कहाँ लॉन्च किया गया? इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी, केरल में पहला ए आई स्कूल लॉन्च किया गया। केरल के तिरुवनंतपुरम में पहला जो है ए आई स्कूल लॉन्च किया गया। हाल ही में केरल ने सी स्पेस नामक देश का पहला सरकारी स्वामित्व वाला ओ टी टी प्लेटफॉर्म भी लॉन्च किया है। हाल ही में सारथी पहल का शुभारंभ किस मंत्रालय ने किया है? सही जवाब हो जाएगा ऑप्शन ए, कृषि एवं किसान कल्याण मंत्रालय ने पहल किया है। नेक्स्ट प्रश्न है, भारतीय रिजर्व बैंक ने हालिया आंकड़ों के अनुसार वित्तीय वर्ष 2023 के लिए भारत की शुद्ध घरेलू बचत दर क्या थी? और इसका सही आंसर हो जाएगा बी, पाँच दशमलव तीन परसेंट। बुकर पुरस्कार 2023 से किसे सम्मानित किया गया है? और इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन डी, पॉल लिंच को किया गया। आयरिश लेखक पॉल लिंच को उनके उपन्यास प्रॉफिट सॉन्ग के लिए बुकर पुरस्कार 2023 से सम्मानित किया गया है। संयुक्त राष्ट्र जलवायु परिवर्तन सम्मेलन कॉप 29 का संगठन का आयोजन 2024 में कहाँ किया जाएगा? और इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी, अजरबैजान बाकू में। जब किसी अम्ल को किसी क्षारक के साथ अभिक्रिया करके लवण और जल निर्मित कराया जाता है तो ऐसे रासायनिक अभिक्रिया को क्या नाम दिया जाता है? और इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन डी, उदासीनीकरण अभिक्रिया। क्या है? उदासीनीकरण। अगर मान लिया कि H C L plus N A O H ये बन जा रहा है एन ए सी एल लवण प्लस एच टू ओ जल। किसी वस्तु को एक अवतल दर्पण के सामने इसकी फोकस दूरी से दुगुनी दूरी टू एफ पर रखा गया है, प्रतिबिंब दूरी एफ के पद में क्या होगा? और इसका सही आंसर जो हो जाएगा वो कितना हो जाएगा? वो टू एफ के बराबर हो जाएगा। क्या होगा? टू एफ के बराबर होगा। अगर फार्मूला से निकालते हैं तो one by V plus one by U बराबर one by F, one by V जो हो जाएगा वन बाई we बराबर one by F minus one by U बराबर हो जाएगा, क्या हो जाएगा? Minus one by F plus one by two F, ये होगा minus two plus one by two F बराबर वन बाई टू एफ हो जाएगा। कितना हो जाएगा? टू एफ, क्योंकि वस्तु यू जो कह रहा है वो क्या है? माइनस टू एफ कर रहा है, फोकस दूरी जो है माइनस एफ है और प्रतिबिंब दूरी जो है वो भी है। निम्न विकल्पों में कौन सा धातु समूह इतना मृदु होता है कि इन्हें चाकू से काटा जा सकता है और इनका घनत्व कम और गलनांक भी निम्न होता है? आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी, लिथियम, सोडियम और पोटेशियम।
जल का रासायनिक समीकरण एच टू है। एच टू ओ लिखने के लिए एम एस वर्ड के इनमें से किस विशेषता का उपयोग समान रूप से किया जा सकता है? और इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी, सब स्क्रिप्ट का। क्या है? सब स्क्रिप्ट का। इन्वेटोरियल प्लेट पर कोशिकाओं के केंद्र में गुणसूत्रों का संरक्षण माइटोसिस के किस चरण में संदर्भित होता है? सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी, मेटाफेज में। आलोचना का निंदा से जो संबंध है वही संबंध एकजुटता का खाली स्थान से है और इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए, एकता से है। किससे है? एकता से है। एकजुटता का संबंध एकता से है। निम्नलिखित श्रृंखला में प्रश्न चिन्ह के जगह पर आने वाली आकृति कौन सा है? आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी। नेक्स्ट प्रश्न है कि उस विकल्प का चयन करें जो शब्दों को आपस में वही संबंध है जो संबंध नीचे दिए गए शब्द युग्म के शब्दों के बीच है। उत्तर दक्षिण। आंसर हो जाएगा नाक भौं चढ़ाना मुस्कुराना। क्या है? नाक भौं चढ़ाना मुस्कुराना। जिस पर उत्तर के विपरीत दक्षिण होता है उसी प्रकार नाक भौं चढ़ाना का विपरीत मुस्कुराना है। निम्नलिखित श्रृंखला प्रश्न चिन्ह के जगह पर आने वाली संख्या का चयन करें। बासठ से छियासठ गया प्लस चार है, छियासठ से चौहत्तर गया है प्लस आठ है, और चौहत्तर से नब्बे गया है प्लस सोलह है। अब क्या होगा? प्लस बत्तीस हो जाएगा, तो ये कितना आ जाएगा? एक सौ बाईस। आंसर हो जाएगा सी। एक निश्चित कूट भाषा में क्रिएशन को इस तरह लिखे सकते हैं। यहाँ पर जो लिखा गया है C R E A T I O N, यहाँ पर लिखा गया R C A E I T N O. यहाँ देखिए अच्छे से अगर दीजिएगा तो सी आर यहाँ A T I N O, इस तरह के दो दो को पेयर किया गया है अपोजिट में। तो इससे अगर हम लिखेंगे ई एस होगा, यू क्यू होगा, एन ई होगा, ई सी होगा। आंसर आ जाएगा 145 के डी होगा। क्या होगा? 145 के डी होगा। चार शब्द दिए गए जिनमें से तीन किसी न किसी तरह समान है, एक असमान है। असमान शब्द का चयन करें। आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी, अस्थि मज्जा। चार अक्षर समूह दिए गए हैं जिनमें से तीन किसी न किसी तरह समान है, एक असमान है। उस आसान मान अक्षर समूह का चयन करें। जी के विपरीत टी होता है, एल के विपरीत ओ होता है, ए के विपरीत जेड होता है, के के विपरीत एन नहीं है, प्लस थ्री में है, तो आंसर होगा डी। निश्चित कूट भाषा में स्पेशल को इतना लिखा गया, उसी कूट भाषा में मशीन को कैसे लिखा जाएगा? तो यहाँ पर देखिए सब में प्लस वन कर दिया गया है। एस अगर मान लिया कि उन्नीस होता है, इसमें प्लस एक करके बीस लिखा गया है। पी का मान सोलह होता है, उसमें एक लिखा गया है, ये सत्रह लिखा गया, इसी तरह अरेंज किया गया। तो मशीन का मान तेरह होता है, उसको चौदह लिखा गया, एक का मान दो होगा, सी चार हो जाएगा, एच नौ हो जाएगा, आई दस हो जाएगा, एक प्लस करके लिख रहे हैं, एन का पंद्रह हो जाएगा, ई पाँच होता है तो ये छः लिखेंगे, तो आंसर हमारे पास होगा वो होगा डी।
दी गई सीट को मोड़कर एक घन बनाया जाता है। बनाए गए घन में निम्नलिखित संकेतों में कौन सा संकेत विपरीत फलक पर होंगे? इसका ये विपरीत होंगे, इसका ये विपरीत होंगे और इसका ये विपरीत होगा। आंसर जो हो जाएगा वो हो जाएगा बी। हैशटैग का विपरीत जो होगा एट द रेट ऑफ होगा। उस विकल्प का चयन करें जो दी गई आकृति एक्स अंतर्निहित है। आंसर हो जाएगा इसमें कौन सा, तो वो हो जाएगा ए। ये था हमारे पास प्लेटफॉर्म के वॉल्यूम 3 में दिया हुआ बिहार एसएससी द्वितीय इंटर स्तरीय संयुक्त परीक्षा के प्रैक्टिस सेट। अगर वीडियो अच्छा लगा तो लाइक एंड शेयर कर दीजिएगा। धन्यवाद।